नमस्कार देवी और सज्जनों, एक दिन के अवकास के बाद, एक बार फिर हम राजीव भाई को सुनने के लिए एकतर्त हुए हैं, कल कुछ सुना-सुना सा लगा, कुछ खोया-खोया सा लगा, आपको भी लगा? तो यह है राजीव भाई के शब्दों का, उनके विचारों के सार्थक्ता और नशा नशा शराब का नहीं, नसाब स्वस्तता की, नशा अहम का नहीं, नशा सत्भावना का तो ऐसे वागभट के दूत, और भारत के सपूत, स्री राजीव दिक्षित जिसे मैं अनुरोद करूँगा कि यो मंच पराएं और पुर्जोर तालियों के साथ उनका आप स्वागत करें पिछले साथ आठ दिनों में हमने जो कुछ भी सुना राजीव दिक्षित भाई से और जो कुछ भी हमने ग्रहन किया, उसके कृतग्यता में हमारे पास व्यक्त करने के लिए शब्द नहीं है और नहीं है ऐसा कोई उपहार है जो हमें भेट सरूप देकर उस भहमूल्यता को हम आख सके इसलिए हम अपनी कृतग्यता, हम अपना धन्यवाद, उनको चंदन के फूलों के माला के सुगंद के साथ और शौल के उर्जा के साथ व्यक्त करना चाहेंगे, मेरी गुजारी शेश्य शोबा का अंदास जी से कि वो राजी भाई को माला अर्पन करके स्वागत करें पिछले साथ आठ दिनों से राजी भाई ने प्रकृति की बात की, पंच तत्व की बात की तो चार तत्व राजी भाई हमको देते रहे हैं और जो पांचमा तत्व प्रित्वी है वो स्यू साभवन के पधादिकारियों ने हमें वो प्रित्वी के रूप में, इस परिसर के रूप में हमें दिया है मेरी गुजारिश है कि स्री रसिक भाई मंच पर आएं स्यू साभवन के प्रेसिडेंट स्रीशोबा कान जी उन्हें माला पहना कर स्वागत करेंगे और अभी बहुत सारी चीज़ें राजी भाए हमको बताएंगे उसके पश्चाद बहुत लंबा दौर चलेगा प्रश्णोतरी का तो इसलिए हमने आप लोगों से गुजारिश किया कि परची में आप अपने सवाल लिखके राजी भाई तक पहुंचा दे और मैंने परची नहीं लिखिये लेकिन सवाल मैं छोड़ के जाना चाहता हूं कि लोग कहते हैं कि हसना एक औशधी है तो हसना अगर एक औशधी है तो निश्चित रूप से वागभट ने कहीं न कहीं वो कृपया इसका बता है यह सवाल है तो इस हसते खिलखलाते माहूल में मैं यह मंच समर्पित करता हूं सिराजीव दिक्षित को आप से प्रदीप भाई ने बोल दिया है कि जो भी प्रशन है वो अगले एक गंटे में लिखकर मेरे पास पहुचा दें मैं कोशिश करूँगा सभी का जवाब दूं कुछ प्रशन आये हैं कुछ और आप भेज सकते हैं और आपको आज के बाद और प्रशन पूछने हो त तो कभी भी पत्र लिखकर इमेल के द्वारा आप प्रशन कर सकते हैं मेरा नाम और पता हर किताब में बाहर है पुस्तक में से पता आप नोट कर सकते हैं इमेल है फोन है उस पर आप कभी भी प्रशन कर सकते हैं और चूंकि एक प्रशन आ गया है वहां मैं पहले बता दूं क्योंकि वो थोड़ा विशय से हटकर है किसी ने पूछा है कि क्या आप इलाज भी करते हैं हाँ करता हूँ लेकिन बिना फीस के इलाज भी करता हूँ आप कभी इलाज की दृष्टी से भी पूछना चाहें प्रश्ण तो कर सकते हैं ज्यादा कोशिश मैं आयुरुवेट से करता हूँ इलाज करने की और अगर मैं महसूस कर लेता हूँ कि कॉम्प्लिकेशन्स कुछ ज्यादा है तो थोड़ा होमियोपैथी की मदद लेता हूँ लेलोपैथी को कभी भी टच नहीं करता है अभी प्रदीप भाई ने जो प्रश्न किया वहां से मैं शुरू करूँ बागवट्टी जी कहते हैं कि हमारे शरीर में कुछ वेग हैं वेग गती मूवमेंट इस्पीड कुछ वेग हैं और उन वेगों के नाम है कुछ उनके बारे में उनका ये कहना है एक सूत्र है और उस पर पूरा अद्या है एकी सूत्र पर पूरा अद्या है वो ये कहते हैं कि जब ये वेग आएं शरीर में तो कभी भी नहीं रोकना चाहिए कभी भी रोकना नहीं चाहिए ऐसे कुछ वेग हमारे शरीर में है उन में से एक है हसी अगर आपको सहज रूप से हसी आ रही है तो बिलकुल मत रोकिए खूब जोर से खिल खिला कर हसिए अगर हसी आ रही है अब आप पूछेंगे ये हसी आती कैसे है ये जो हसी है इसके बारे में बागवटञी ने बहुत विस्तार से व्याक्या की है कि ये शरीर के अंदर कुछ रसों का प्रभाव है आज की भाशा में हम अगर कहें तो कुछ एंजाइमस हैं और कुछ हार्मोन्स है जिनके चलते ये हसी आती है और ये एंजाइम्स और हार्मोन्स शरीर की अलग-अलग ग्रंतियों से उत्पन्न होते है जैसे हमारे शरीर में ये मस्तिश्क में एक पीनियल ग्लेंड है उसमें से जो रस उत्पन्न होता है मैं रस ही शब्द इस्तेमाल करूंगा hormones और enzymes में confusion हो जाता है तो pineal gland में जो रस उत्पन होता है यह बहुत मदद करता है हसने में आप बुलेंगे जी हसते समय यह पैदा होता है हाँ लेकिन इसके बारे में बागवट्टी जी यह कहते है कि पहले यह रस पैदा होगा बाद में हसी आएगे यह रस कहां से पैदा होता है तो कहते हैं भावना से आपकी भावना है तो यह रस उत्पन होगा और यह seconds में होता है seconds के fraction में होता है कोई भावना आपकी ऐसी बनी रस उत्पन हुआ तुरंत आपने हस दिया तो वो कहते हसी आये तो कभी भी नहीं रोकना चाहिए लेकिन आगे का सूत्र है जो बहुत महत्तो का है जबरजस्ती कभी भी नहीं हसना चाहिए जबरजस्ती कभी भी नहीं हसना चाहिए क्योंकि उस समय जो आप हसेंगे वो मेकेनिकल हसी होगी मेकनिकल आप समझते हैं यांत्र की जिसमें रस नहीं होगा भाव नहीं होगा आप सिर्फ हसेंगे तो कहते हैं बिना भाव और बिना रस की जो हसी है वो शरीर को कोई लाब नहीं देगी अब मैं आता हूँ थोड़ा आपको समझ में आए इस द्रश्टी से आजकल भारत में बहुत जगें लाफिंग कलब्स चलते हैं आप भी हो सकता है जाते हों तो लाफिंग कलब्स में जो हसी है वो पूरी तरह से यांत्रिक है मेकनिकल है वो कहते हैं मुँ पाड़के हसो कोई जोक सुना कर हसाई हसी आती है या उन्होंने कोई एक्टिंग की और उस पर आपको हसी आती है वो ठीक है आपको लाफिंग कलब्स में किसी ने जोक सुनाया मजाक किया आपको हसी आई तो उसमें रस भी होगा भाव भी होगा लेकिन ये मुँ खोल के हाहा हाहा करेंगे ना रस होगा ना भाव होगा तो इससे बचें क्योंकि इससे तकलीफ आएगी फिर बिना रस और बिना भाव की जब हसी आप हसेंगे तो पेट में दर्द होगा और पेट में दर्द होगा तो वो कोई तकलीफ की इस्तिती भी बना सकता है जैसे कई बार आपने सुना है हमारी नस पे नस चड़ गई बिना भाव और बिना रस की हसी में पेट की नस पे नस चड़ सकती है और वो चड़ गई तो डॉक्टर उतार नहीं पाता उसको फिर कहेगा जी ऑपरेशन करा लो कॉम्प्लिकेट हो गई है तो बिना रस और बिना भाव की हसी कभी भी ना हसें लेकिन रस और भाव के साथ हसी आ रही है तो बिल्कुल न रोकें जरूर हसें बात आपको इसपश्ट होई आपको स्वाभविक रूप से कोई द्रश्य देखकर कोई बात सुनकर किसी की क्रिया देखकर हसी आ रही है तो रोकना मत खूब हसना उसको और बिना भाव बिना रस बिना क्रिया के कोई हसी करने की कोशिश कभी आप करना मत वो कहते हैं कि सम में रहिए मद्धिमारगी बनिये हमेशा हर जगे वो कह रहे हैं मद्धिमारगी रहिए ना इस एक्स्ट्रीम पे जाईए ना उस एक्स्ट्रीम पे जाईए क्यों तो वो कहते हैं कि भारत एक ऐसी भूमी है जो मद्धिमारगीयों की ही है भारत एक ऐसी भूमी है जो मद्धिमारगीयों तोखी ही है आप ना इस एक्स्ट्रीम पे जा सकते ना उधर अगर इसको आज की भाशा में कहूं ना ज्यादा लेफ्ट जाइए ना ज्यादा राइट रहिए सेंटर में रहिए बीच में रहिए और क्रश्न भगवान गीता में बार बार यही कह रहे हैं ना ज्यादा भोगी बनो ना ज्यादा त्यागी बनो मद्यमारगी रहो तो भारत में कृष्ण ने कहा और बागभट ने कहा या कभी श्री राम कहते हैं लक्षमन को ये सब भारत के तासीर और मौसम के हिसाब से कहा है आप जो है अगर यूरोप में हैं और अमेरिका में हैं तो आइदर लेफ्ट और आइदर राइट जाने के लिए छूट है में रहिए तो हसी के बारे में भी उनका यह है कि यांत्रिक हसी माने एकड़म एक्स्ट्रीम लेफ्ट कभी भी मत करें और हसी को रोकिये भी मत वो एक्स्ट्रीम राइट बीया आई तो हस लिए ये तो हमेशा नियम के रूप में है और यहीँ नियम आगे भी है वो कहते हैं हसी हो रोकिये मत ये एक स्वेङ हैं कभी भी मत रोकिये इसी तरह से दूसरा एक वेग है जिढूर क कभी की कोशिश मत करिए जबर जस्ती कोशिश अगर करेंगे तो उन्होंने एक सूची दिया है बागवट जी ने कि 13 14 रोग आएंगे आपको अगर जबर जस्ती छीक लेंगे तो इसलिए छीक आ है सहज रूप से छीकिये रोकिये मत उसको ये एक वेग है इसको रोकेंगे तो 23-24 रोग होंगे जब रजस्ती छीकने की कोशिश करेंगे तो 13-14 के आसपास रोग होंगे उन रोगों की पूरी सूची है आप पढ़ सकते हैं पुस्तक इसी तरह से एक वेग है प्यास प्यास एक बहुत बड़ा वेग है बागवटी ची कहते हैं कि जब प्यास लग रही है पानी जरूर पीजिए रोकिये मत प्यास को लेकिन पीने का तरीका है वो ध्यान रखे सिप सिप करके पीना बहुत तेज प्यास लगे तो भी सिप सिप करके ही पीजिए जल्दी जल्दी पान में कहते हरनिया बागवट जी ने उसको कहा है आथ का उतरना आज की भाशा में कहते हरनिया और दूसरा एक बीमारी है appendicitis पानी को जल्दी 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 पीने में ये दो बीमारियां सबसे ज़्यादा हैं हर्निया appendicitis और अगर उम्र बढ़ गई है आपको उम्र बढ़ गई माने 60 वर्ष के उपर और आप पानी इसी तरह से जल्दी जल्दी पी रहें तो hydrosil की बीमारी भी होगी prostate की भी problem आ सकते हैं इसलिए पानी हमेशा पीने का नियम ध्यान रखिए सिफ सिफ लेकिन जब भी प्यास आए तो पानी पीजिए प्यास को रोकिए मत एक ही जगे उन्होंने कहा है कि बिना प्यास के पानी पीजिए वो सबेरे का है उशा पान के पानी की जो बात उन्होंने कही है कि सबेरे का समय ब्रह्म महूर्त का स हमेशा सूर्योद ऐसे डेड़ घंटे पहले का माना जाता है तो ब्रह्म महूर्त का समय जरूर पानी पीजिए बिना प्यास के वही एक समय उन्होंने कहा है कि बिना प्यास के पानी पी सकते हैं बाकी कभी भी पूरे दिन में उन्होंने कहा है कि प्यास लगे तो जरूर पान बुझाई और देड़ घंटे के बाद आप पानी पीकर प्यास बुझाई तो प्यास एक वेग है इसको रोकिये मत नहीं तो क्या होगा प्यास रोकने से लगबग उन्होंने सूची बनाई यह 58 रोग है अगर प्यास रोकी आपने जब प्यास लगी है और आप नहीं पी रहे है पानी तो 58 रोग आएंगे इसलिए वो कहते हैं कि यह आप कभी मत करिये अच्छा दूसरी तरफ एक बात और कहते हैं कि उशा पान के समय को छोड़कर बाकी किसी भी समय में जबरजस्ती पानी पीएंगे तो भी तकलिफ आने वाली हर जगे वो कहते हैं मत दिमारगी रह तो ये प्यास का ही वेग है ऐसे हाँ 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 आगे वो कह रहे हैं कि पानी जब भी पीना हो आपको तो हमेशा बैटके ही पीजे collectively खड़े-खड़े पानी पीने को पूरी तरह से निश्यद किया उन्हों हमेशा बैठके पानी पीजे और बैठने के दो तरीके सबसे अच किया है वो अर्द बैठने की स्थिती होती है आप पूरे नहीं बैठते हैं हाँ लेकिन कुरसी पर बैठके पानी पीना तो मैंने आपको बता दिया ऐसे आलती-पालती मारके कुरसी पर बैठ जाए ये फिर पीजे आगे का एक वो वेग को रोकने के लिए वो कहते हैं बहुत ये भूख एक ऐसा वेग है जिसको अगर आपने जबरजस्ती रोकने की कोशिश की तो इसमें सबसे ज़्यादा रोग उन्होंने गिनाए हैं एक सो तीन रोग है अगर भूख को जबरजस्ती रोकने की कोशिश आपने की और वो कहते हैं पहला रोग शुरू होगा एसिडि इसलिए कहते हैं भूख को जबर्जस्ति मत रोकिए अब तुरंत आपके मन में सवाल आएगा जी हम तो उपवास करते हैं तो तो उन्होंने कहा है एक सूत्र में कि उपवास शरीर के शुद्धी की क्रिया है और वह आगे कहते हैं कि शरीर शुद्धी होती है तो मन और चित दोनों की भी शुद्धी होती है उसके साथ तो उपवास एक क्रिया है जो शरीर शुद्धी मन और चित तीनों की शुद्धी के लिए है लेकिन उसके लिए नियम है वह यह कहते हैं कि जब आपके शरीर में आपको ऐसा लगने लगे कि अत्रिक्त कुछ हो रहा है अत्रिक्त अत्रिक्त से मतलब मैं समझाता हूं आप खाना खा रहे हैं और आपको ऐसा लग रहा है कि जितनी जरूरत है उतना खा रहे हैं और कभी ऐसा लगने लगे कि जरूरत से जादा खाली आए हमको तुरंद महसूस हो जाएगा यह श अगरे पूरवक आपको खिला दिया या आप कुछ इस स्थिती में थे मूड आपका ऐसा था ध्यानी नहीं रहा बाते करते करते या खाना खा रहे हैं जादा चला गया ऐसी किसी भी स्थिती में जब अत्रिक्त है तब आप उपवास के बारे में जरूर तै करिए मनें आप उ तो सपताह में मनें साथ दिन होते हैं उसमें एक दिन का तो ठीक है एक दिन का एक दिन का उपवास बहुत अच्छा है साथ दिन अगर आपने लगातार सुबे दुपेर शाम तीन बार भोजन किया है तो कहते हैं एक दिन का उपवास बहुत अच्छा है जरूर कर सकते हैं लेकिन उस उपवास वाले दिन उस उपवास वाले दिन नियमित रूप से समय समय पर बीच बीच में पानी पीते रहे। बिना पानी का उपवास अच्छा नहीं है पानी पीते रहे बीच बीच में क्यों पीते रहे वो कहते हैं कि आप भले उपवास करो लेकिन शरीर के पेट में जो अमल बनने की क्रिया है वो तो रुकने वाली नहीं है वो तो तब ही रुकती है जब आप मर जाते हैं ये तो सतत अमले को release करता ही रहता है और पेट में जो अमले है वोनों hydrochloric acid हैं हराब अमलों में उसकी गिनती मानी जाती हाइd अब येüz होता है खाने को पचाने में मदद करने के लिए खाना आप खाएंगे नहीं लेकिन इसका release होना रुकेगा नहीं क्योंकि शरीर आपके कंट्रोल में नहीं है वो प्रकरती और भगवान के कंट्रोल में है तो वो कहते हैं कि थोड़ा पानी पीते रहे तो ये जो HCL है ये डाइल्यूट होके पेशाप के रास्ते निकलता रहे तो हानी नहीं पहुँचाएगा और अगर आपने पानी नहीं पिया उकुवास में तो ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड आपकी अंतनियों को जला डालेगा आथों को जला डालेगा तब आप कोई गंभीर बीमारी के शिकार होंगे और तब आप शायद परिशान हो जाएँ और आपकी बीमारी ठीक भी ना होने पाए क्योंकि बागवट्टी जी कहते हैं कि शरीर के किसी भी अंग का कोई पर्मनेंट डेमेज हो गया तो उसका रिपेरिंग नहीं होता एक बार डेमेज हुआ पर्मनेंट तो रिपेरिंग नहीं होता तो फिर आपको क्या होगा अलसर होगा पेप्टिक अलसर होगा घाओ बन जाएगा आतों में और फिर वो इतनी खराब इस्तिती में लेके जाएगा कि डॉक्टर कहेगा आतें काटके निकालो तो ये मत करिए वो ये कहते हैं उपवास करना हो तो साथ दिन तीन समय का भोजन किया है साथ दिन माने छे दिन तो साथवे दिन आप एक दिन उपवास करिए लेकिन थोड़ा थोड़ा पानी पीपी के उपवास करिए मतलब ये है दूसरे शब्दों में मैं कहूं निर्जला उपवास मत करिये । अब हमारे यां कई जगे मैंने देखा दुर्गा माथा का समय आएगा तो हम सब बहूत बार साथ दिन निर्जला उपवास करते हैं ते साथ दिन लगाता वो cognitive देगा अप आप करते हैं भक्ती भाव से बहुत अच्छा है लेकिन वो तकलीफ दे दे आपको शारी रिक रूप से वो ठीक नहीं बागबट जी ने बहुत सुंदर सूत्र लिखा है उन्होंने ये लिखा है कि जो शाकाहारी खाना खाने वाले लोग हैं शाकाहारी आप सब जादातर उसी श्रणी के हैं इनके लिए उपवास अच्छा नहीं है जादा लंबा लेकिन जो मासाहारी खाना खाते हैं उनको लंबे उपवास करने ही चाहिए मासाहरी खाना खाते हैं उनको लंबे उपवास करने ही चाहिए जो शाकाहरी खाना खाते हैं उनको ज्यादा लंबे उपवास अच्छे नहीं है अब ये उन्होंने लिख दिया मैंने इसको फिर observe करना शुरू किया प्रकरती में दो तरह के जानवर हैं आप जानते हैं कुछ हैं जो मासी ही खाएंगे हिंसा करके ही अपना पेट भरेंगे और कुछ हैं जो शाकाहरी है गाय जैसे है बकरी जैसे है भैस है बैल है चुडिया यह सब शाकाहरी जीवों में गिंती होती है लेकिन शेर है चीता है लगडबगा है लोमड़ी है कुता है यह ऐसे जीव हैं जो मास भी खाते हैं और कुछ तो मास ही खाते हैं जैसे सांप है बड़े से बड़ा सांप अजगर ले लो और छोटे से छोटा रसल्स वाइपर या करेत ले लो यह मास ही खाते हैं मेड़क को खाएंगे चिपकली को खाएंगे केचुओं को खाएंगे कुछ ना कुछ ऐसे जीवों को खाएंगे लेकिन ये बड़े पके हैं नियम के बाग से बड़ी बकरी को खा जाता है इतना खालता अजगर बकरे को खालेगा लेकिन खां लिया तो पंद्र दिन उपवास ले ripping पंद्र दिन उपवास करें सोलवें दिन ही दुबारा खाएगा पर तो बागवटी जी कहते हैं कि नियम ये है कि अगर आप मास खा रहे हैं किसी भी तरह का तो आप लंबे उपवास जरूर करें अब फिर कारण वही है वो ये कहते हैं कि ये जो मासाहरी लोग हैं इनका भोजन जो है ये शरीर के अंदर के जो हाइड्रोकलोरिक एसिट को रिलीज करने वाली ग्रंतियां है इनको मंद करता है मास का जो पाचन है उसमें से जो कुछ भी आपके शरीर को मिलने वाला है वो आपके शरीर में एसिड रिलीज करने वाली जो ग्रंतियां है उनकी क्रिया को मंद करेगा तो कम निकलेगा तो वो लंबे उपवास कर सकते हैं शाकाहरी लोगों के लिए उन्होंने कहा है लंबे उपवास ना करें और कोई कारण से आप कर रहे हैं तो ये उनकी बात ध्य सब्सक्राण में रखें बीच बीच में पानी पीते रहें अब बोले जी पानी कैसा पिए तो उस पानी के लिए 20-25 सूत्र लिखें जैसे लॉंग का पानी पिए लंबे उपवास अगर आप कर रहे हैं तो लॉंग का पानी पिए मूंग का पानी पिए मूंग की दाल आप स दूद में घी डालके पियें ये तो चरक ने भी कहा है शुशुरत ने भी कहा है पारशर ने कहा है निगंटू ने कहा है बीसियों लोगों पानी में घी डालके पियें ये बागवट जी कई है वो कहते हैं लंबे उकवास कर रहे हैं तो पानी में घी डालके घी माने गाय का बहेंस के घी का कहीं भी उन्होंने जिक्र नहीं किया एक ही जगे किया है जो पहलवान कुष्टी लड़ रहें वह कि लोगों के लिए बहेंस vivir नहीं है गाय का तो पानी में घी डाला के प्यें पक्का पानी पंडते हैं आप सब समझते समें ओबाल के पानी बनाया हुआ पका पानी बनाते समय आप जानते थोड़ा चूना भी डाला जाता तो चूने का पानी पिएं ऐसे करकर के 23-24 सूत्रुनों ने लिखे हैं वो लंबे उपवास करने वालों के लिए हैं माने आप मैंसे जहन धरम का पालन करने वाले लोग लंबे लंबे उपवास करते हैं तो उनके लिए है लेकिन एक जिए बागवट्टी जी कह रहे हैं कि उपवास करने का सबसे अच्छा तरीका एक है अगर करना ही है तो आप लोग करते हैं बियासना करते हैं एक दिन खाना एक दिन उपवास वो कहते हैं इसको क्या कहते हैं एक दिन खाना एक दिन माफ करिएगा गलत शब्द बोल दिया एक दिन खाना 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 इसको बागवट जी सबसे अच्छा मानते है लगातार छे दिन खाना और एक दिन उपवास वो कहते हैं ठीक है निकलने की क्रिया उसी के हिसाब से होती है थोड़े दिन में पहले कुछ दिन नक तक लिफ आएगी लेकिन थोड़े दिन में आदी हो जाएगा और शायद इसलिए जैन दर्शन में या जैन समाज में वर्शी तब करने वालों का बहुत महत्त है बड़ा सम्मान किया जाता है बहुत गाजे बाजे के साथ उनको मंच पर बिठा के मालाएं डाल के वो शायद इसलिए है कि वो बहुत वेग्यानिक काम कुछ कर रहे हैं तो वो भूग के बारे में कह रहे हैं कि भूग का वेग जादा रोकना नहीं अगर आप मेहनत में और मजदूरी कर रहे हैं तब त खीच रहे हैं ठेला खीच रहे हैं उनके लिए उपवास नहीं है उपवास उनके लिए है जिनको शरीर श्रम जादा नहीं करना उनके लिए मनें आपके लिए मेरे लिए जादा उपवास बात है मेहनत करने वालों को जादा उपवास नहीं उनको तो जब भूख लगे तोड़ा कम अच्छा और शाम का सबसे कम अच्छा मने सुबह का नाश्ता या भोजन जैसा हो दुपहर का लंच जो है नाश्ते जैसा हो और रात का खाना तो बिलकुल या कम से कम शाम का खाना कम से कम हो वह मैं पहले दिन आपको दूसरे दिन बता चुक और एक वेक के बारे का समय है इसको कभी भी रोक है ने कभी भी आएगी यह वा आती है जब भी आपके बंध हमे आपका आधुनिक Willi समझ में आजाएगा ब्लड में ओकसिजन की मात्रा जब भी कम हो जाएगी जमाई जरूर आएगे एकस्ट्रा ओक्सिजन लेने के मूँ儿 खोल कर आप जो जमाई लेंगे तो ये extra oxygen जाने के लिए है तो वो कहते हैं कि जमाई को कभी न रोकें ये जो हम कर लेते हैं ना शरम आने के लिए जबर जस्ती मूँ बंद करके जमाई लेने की कोशिश करते हैं बहुत खतरनाख कभी मत करें मूँ खोलिए पूरा क्योंकि आपके शरीर का तो ये अच्छा है और बच्चों को भी वैसे ही सिखाईए इसमें कोई शरम करने की बात नहीं है क्योंकि ये प्रकरती किक्रिया है शरीर को दुरुस्त रखने के लिए है जमाई जरूर लीजे और कई वार हम हाथ रख लेते हैं मूँ पे ये बहुत ही खराब है क्योंकि बाईयू को जाने से आप रोक रहें वो जमाई आ रही है जादा ऑक्सीजन के लिए शरीर में शुद बाईयू जादा जाए इसके लिए जमाई आ रही है और आपने मूँ पे हाथ रख लिया और फिर जमाई ले रहे हैं ये बहुत खराब कभी मत करें मूँ खोल कर जमाई लीजे हाँ फिर एक बात वो ये कह रहे है यहाँ पर जैन दर्शन की बात बहुत गहरा है इसे समझ एक जगे कहते हैं कि आपसे ज़्यादा ग्यानी और आपसे ज़्यादा तपस्वी लोगों के नजदीक बैठे हैं तो दूर जाकर जमाई लीजे माने इसको मैं ऐसे समझाऊं किसी महरास साब के पास बैठे हैं जो दोनों ही स्थिती में आपसे ज्यादा तफस्वी भी है और ग्यानी भी है तो उनके पास बैटके जमाई कभी मत लीजे आप उड़ जाए कहीं दूर कोने में चले जाए हैं हाँ लेकिन वेग बंद हो तो उसके लिए फिर दूसरा है वो मजबूरी का है कि जेब से रूमा साल निकालिए कोशिश करिए क्योंकि आपकी जमाई उनको तकलीफ करने वाली है आप जब यह तो आप जानते हैं प्रकरती का नियम है कि जितनी ऑक्सीजन लेंगे उतनी कार्बंडायॉक्साइड तो निकलेगी नहीं तो इस पेस बनेगा नहीं ऑक्सीजन के लिए तो पस्या आपके जीवन में है नहीं जादा सायम आपके जीवन में है नहीं जादा और लोब लालच मद मोह काम क्रोध सब कुछ आप में भरा हुआ है और उनका जीवन बिलकुल इन सब कशायों से परे है तो उनके सामने जो आप कार्बंडायॉक्साइड निकालेंगे वो उ पूर्ट जी नहीं कहा कि आप मुँपे रूमाल तो कम से कम रख लें हाथ हाथ रखके जमाई महाराजी के सामने ही लें ऐसा को बाकी जीवन में लेने की आपको जरूरत नहीं अब एक और वेग है जिसको कभी न रोक है नहीं तो बहुत तकलिफ आईगी मूत्र का वेग मूत्र वेग कभी भी रोकने की कोशुश ना करें जब भी आपको ऐसा लग रहा है कि मूत्र आना ही चाहिए या शरीर सिग्नल दे रहा तुरंत उस वेग को निकालिए और मैं अब आपको आधुनिक विज्ञान कहता हूँ पहले बागवट्ट जी की बात करें वो कहते हैं कि यह मूत्र वेग को कभी भी रोकेंगे तो रक्त के सारे विकार आपके शरीर में आएंगे अब मैंने ये एक एक्सपरिमेंट मेरे ऊपर कभी किया था कि मैं मूत्र का वेग रोकूं फिर देखूं क्या होता है तो तुरंत मैंने महसूस किया कि शरीर पे दवाव बढ़ गय प्रेशर बढ़ गया शरीर पर शरीर के हर हिस्से पर प्रेशर बढ़ गया फिर मैं तो मरीज का इलाज भी करता हूं तो बहुत मरीज मेरे पास ऐसे आते हैं जिनको पेशाब नहीं आ रही है तो सबसे ज़्यादा तड़प उनकी जिंदगी में मैंने तब ही देखी है जब मूत्र के वेक को नहीं रोकें इसमें हर तरह से दबाव शरीर पर पढ़ेगा सब तरह की ग्रंतियों पर दबाव बढ़ेगा रक्त पर दबाव बढ़ेगा हर तरह से दबाव बढ़ेगा तो मूत्र को रोकने की कभी भी कोशिश ना करें जब आए तब जाए अब आपके मन म एक प्रशन आ सकता है कि जी बार बार मूत्र आए तो हर 60 मिनट में आए हर आदा गंटे में आए और एक दो बुम्द आए फिर नहीं आए एक दो तो आप समझिए कि कोई बीमारी के शिकार हैं अगर खुलकर पूरा मूत्र आ रहा है तो कोई कोई चिंता की बात नहीं है लेकिन रुकर के आ रहा है दो-तीन बूंद आया फिर रुक गया फिर दो-तीन बूंद meglio तो आप बिमारी के शिकार है तो ऐसी इस्तिती में आप किसी विशेशग्य की मदद लें वो जो पंद्रे प्रतिशत वाला हिस्सा है ना वो यही है ऐसी इस्तिती में किसी विशेशग्य की मदद लें और वो आपको मदद कर दे मूत्र को निकालने में तो बहुत अच्छा है दवा की मदद से अउशदी की कि मूत्र है मल मल का वेक कभी न रोक हैं अगर आपको ऐसा लग रहा है कि टॉइलेट जाने की इक्षा है तो जरूर जाइए सोचिए ही मत उसके बारे आप बोलेंगे जी कोई परिस्थिती ऐसी है मैं ऐसा मानता हूं कि अब ऐसी कोई परिस्थिती है नहीं ट्रेन में सभी जगे टॉइलेट रूम्स हैं हवाई जहाज में सभी जगे टॉइलेट रूम्स हैं आपके घर में तो है ही यहां जहां भी बैठे हैं वहां है हो सकता है सड़क पर चलते समय तो सरकारों ने कई जगे बनाए हैं माने कोशिश करिए कि वो रोके नहीं उस वेक को आप अगर है ऐसी इक्षा तो जरूर जाएं जरूर जाएं फिर आप कहेंगे जी फिर वोई मूत्र वाली इस्तिती है बार बार ट्वालेट आती है तो तो बागबट अगर एक दिन में दो बार आप जा रहें वो दो बार हो सकती है आपके शरीर के हिसाब से हो सकता है सुबह और शाम आप जाएं कोई लोगों को सुबह और दुपहर भी हो सकती है कोई लोगों को सुबह सुबह भी दो बार हो सकता है ऐसी इस्तिती तो वो कहते हैं दो बार कि मदद लीजिए और उसको ठीक करें तो मल के वेग को ना रोकें मूत्र के वेग को ना रोकें जमही आ रही है तो ना रोकें हसी आ रही है तो ना रोकें प्यास लग रही है तो कभी भी अपने को ना रोक हैं इस तरह के उन्होंने कई वेग के वारे में कहा है ऐसे लगबग 14 वेग हैं मैंने कुछ बता दिये बाकी आप चाहें तो पढ़ लेना किताब में क्योंकि समय कम है हर बार मुझे यही लगता है कि क्या छोड़ू क्या बता हूँ थोड़ा इससे आगे बढ़ हैं तो आपके जीवन के बारे में वो ये कह रहे हैं कि ये एक वेग ऐसा है जिसके बारे में सादू, संत और महंत सादू, संत, महंत, तपस्वी, तेजस्वी ये लोग ही हैं जो उस वेग को रोक सकते बाकी के लिए नहीं है वो जो सादू हैं संत हैं महंत हैं उनके लिए ये है कि वीर के वेक को रोकें और ग्रहस्ती जीवन चलाने वालों के लिए है कि वो कभी भी न रोकें इस पर बागवट जी ने बहुत लंबी व्याक्या किया साधू संत महंत महरासा ब्रह्मचारी तेजस्वी तपस्वी इस तरह के लोकों के लिए उन्होंने निर्देश किया है कि वो जरूर अपने वीर के वेक को रोकें और अगर नहीं रोक पाते हैं तो उनकी साधुता उनक वो कमजोर पढ़ती है और आप जैसे लोग जो ग्रहस्ती का जीवन जी रहे हैं उनके लिए वीर के वेक को रोकना बहुत ही खतरनाक है मने इसको उन्होंने काम वेक करके कहा है काम वेक ग्रहस्त लोगों को कभी रोकना नहीं चाहिए और साधु संतों को हमेशा तपस्या क करके उस पर कंट्रोल करने के लिए ही प्रयास करना चाहिए तो सादू संतों का जो जीवन है वो पूरा जीवन शायद इसी में चला जाए तो भी वो कहते हैं कि निरर्थक नहीं है अब क्यों उनको नहीं करना चाहिए किंू आपको करना चाहिए ये विशलेशन में जाओंगा तो देर ज्यादा हो जाएगी आपको संकेत रूप में मैं आफ से कह रहा हूं कि वीरिका वेक काम का वेक वो कहते हैं सबसे खराब वेक है जो जो रोका तो आपके लिए और सादू संत महंतों के लिए कहते हैं कि अगर उन्होंने नहीं रोका तो उनके लिए सबसे ज़्यादा खराब तो उनका प्रयास पूरे जीवन बसा होना चाहिए जो उसको रोख अब उस प्रयास में ही उनकी दिन्चर्या उनकी रितुचर्या और उनकी आहारचर्या शामिल है बागवट जी ने कई सूत्र लिखे हैं कि जो सन्यासी हैं संत हैं महात्मा हैं उनकी दिन चर्या रितू चर्या आहार चर्या आपसे भिन्न हैं होनी ही चाहिए और आपकी दिन चर्या रितू चर्या आहार चर्या साधू संत और महात्माओं से भिन्न है जो होनी ही चाहिए दोनों जगे भिन्नता है वो जान लेने के लिए आवश्चक है तो हम कहते हैं ना साधू संत और सन्यासियों के भोजन तीखे मसाले वाले ना हो एकदम सादगी पूर्ण हो जादा उसमें घी तेल जादा इस्तेमाल ना हो बगएरा बगएरा तो और आपके लिए बिलकुल उल्टा है आपके भोजन में तीखे मिर्च मसाले हो तो चलेगा घी तेल बहुत जादा हो तो भी चलेगा तो ग्रहस्तियों के लिए जो जीवन है आहार चरिया दिन चरिया और रितु चरिया का और साधू सन्यासियों के लिए जो जीवन है दिन चरिया दोनों में बहुत अंतर है इस पर लंबा विशलेशन हो सकता है समय की कमी है अब मैं आ जाता हूँ आपको जो कुछ मैंने अब तक कहा उसको जरा समराइज कर दो जो कुछ अब तक कहा छे सिनों में उसको थोड़ा समराइज कर दू और इतना समरी जरा ध्यान से आप सुन लीजे नहीं तो फिर से लिख लीजे एक बार लिख चुके हैं तो दुबारा भी लिख लीजे कोई उसमें नुकसान नहीं होगा ह हो सकता यादी हो जाए आपको क्योंकि बार बार कोई चीज लिखे ना तो अच्छे से याद होती है सुनने से तो होती है उससे भी जादा याद होती है लिखने से हो सकता आपको लगे कि यह तो आपने बोल दिया है फिर भी मैं बोल रहा हूं क्योंकि मुझे आज पूरा बा कुन हैं जो साधू हैं संत हैं सन्यासी हैं महात्मा हैं ब्रह्मचारी हैं यह सब असाधहरण श्रेणी के लोग हैं आप जो हैं साधहरण श्रेणी में आते हैं तो साधहरण श्रेणी के लोगों को जीवन भर बिना रोग के जीवन बिताना बिना डॉक्टर की मदद के अपने जिन्दगी को चलाना बिना विशेशक की मदद के अपने जीवन को चलाना उसके लिए उन्होंने जो कुछ कहा वो मैंने पिछले साथ दिन में अलग-अलग समय पर आपको बताया आज फिर उसको कह रहा हूं रिपीटीशन कर रहा हूं ताकि याद रहे तो सबसे पहला मुक्षिनियम है आप जैसे ह्ये लोगों के लिए वह वही है खाना खाने के बाद कभी भी पानी ना पिये ये सबसे जरूरी सबसे आवश्यक ने हैं खाना खाने के बाद कभी भी पानी तुरंत ना पिये हैं डेड़ घंटे के बाद पानी पिये हैं एक्स्प्लेनेशन में पहले दे चुका हूँ अगर आप चाहें तो फिर समझा देता हूँ खाना खाते ही पेट में अगनी प्रदीप्त होती है उसको जठर अगनी कहते हैं जठर पेट का वो इस्थाने जहां काने का पाचन होता है हिंदी में उसको आमशे कहते हैं संस्कृत में जठर कहते हैं तो जठर इस्थान पे अगनी प्रदीप्त होती है और ये अगनी डेड़ घंटे तक ही रहती है तो डेड़ घंटे तक पानी न पिये तो अगनी अपना काम अच्छे से करेगी तो भोजन आपका अच्छे से पचेगा रस में बदलेगा और मैंने आपको क्रिया बताई थी कि पहले खाना जो है ना पेस्ट में बदलता है जैसे बिना पानी के रस नहीं बनता तो के देड़ गंटे के बाद पेड भर के पानी पीए यह सबसे जरूरी सबसे आवशक पहला नियम दूसरा नियम पानी कभी भी पीएं तो घूट-घूट भर के पीएं यह मैं बहुत आवशक नियम मानता हूँ सब के लिए आप जैसे लोगो करें आप मेंसे थोड़ा अगर किसी को भी धीरज हो धैरे अपने जीवन में है तो आप ये चालू कर दीजिए पानी गूट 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 जितना कम से कम एक घूट में पानी पी सके हैं उतना और मूह में गुमा-गुमा के हैं ऐसे ऐसे कर कर आप छे महीने बाद देखना छ ज्यादा फ्रेश हो आप कहेंगे मैं पहले से ज्यादा हलका हो गया मने वजन कम हो गया आप कहेंगे पहले से अच्छी नीद आ रही है आप कहेंगे पहले से अच्छा खाना हजम हो रहा है आप कहेंगे पहले से ज्यादा मेरे दर्द कम हो गए जो भुटनों का कमर का कंदे का जगे जगे आप कहेंगे चकराना बंद हो गया आप केंगे सुबह सुबह उठकर सिका दर्द कम हो गया ऐसी पच्छ वात अब खुद कहेंगे छे महीने के बाद आप करिये इसको मैंने तो कई लोगों को बताए साल साल भर से करने डिड़ साल से कर रहें मैंने आपको एक उधारंड दिया था हमारा सहयोगी girl gel mean 140 इक सवा साल से घुट घुट पानी पिराया भी 70 किलो का कौई की कोई शसन नहीं करता कोई प्राणायम नहीं करता जिंड में नहीं जाता कोई एक्सरसाइज नहीं करता क्योंकि उसको फुरसत भी नहीं है आईटी कंपनी में काम करता है लेकिन ना जरूर करता पानी जब भी पिएगा घूट घूट पिएगा खाने के डेड़ घंटे बाद ही पिएगा यह अद्बुत है इस नियम को मैंने हजारों लोगों पर करके दे है क्योंकि यहां एसिड बन रहा है एसिड खाने के समय में जो निकले तो खाना पचे खाने के आगे पीछे जो एसिड निकलता है वो डाइल्यूट होना ही चाहिए नहीं तो वो पूरे रक्त में जाकर उसकी एसिडिटी बढ़ा देता है और वही एसिडिटी है जो आपको पानी गड़ागड गड़ागड जो पी रहे हैं यही एक छोटी सी गलती जिंदगी में आपको सबसे भारी पड़ेगा ठीक है तो पहला नियम मैंने आपके लिए कि पानी खाने के डेल गंटे बाद पीना हमेशा पानी घूट घूट बरके गुमा घुमा के पीना है सुब के नजदीक रखके ही पानी पी है हमारे भारत में मैं आपको एक बात ऐसी कहता हूं जो थोड़ी सी हटकर है लेकिन आपको समझाने में मदद करें भारत में हजारों साल की जो सब्विता है गिलास नहीं है यह गिलास जो है ना विदेशी है गिलास भारत का नहीं है यह गिलास जो है यूरोप से आया और यूरोप में पुर्तगाल से आया यह पुर्तगाली जब हमारे देश में घुस गए तब से गिलास में हम फस गए गिलास अपना नहीं है लोटा है लोटा लोटा और गिलास का अंतराफ लोटा है और लोटा कभी भी एक रेखिये नहीं होता वो ऐसे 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 होता है तो बागवटी जी कहते हैं कि जो बरतन एक रेखी हैं उनका त्याज जिकरें वो हैं नहीं अच्छे काम के नहीं तो गिलास का पानी पीना अच्छा नहीं माना जाता तो लोटे का पानी पीना अच्छा माना जाता अब आप बोलेंगे जी क्या फरक है फरक सीधा सा है पानी के बारे में मैं बता चुका हूं पानी को जहां धारण किया जाए वैसे गुण उसमें आते हैं पानी अपने गुण कुछ नहीं है जहां दे दो वही गुण हो जाते हैं दही में मिला दो चाच में बन गया वह दही का गुण ले लेगा पानी खतम हो दूद में मिलाया तो दूद का गुण तो लोटे में पानी जो रखा तो पात्र का गुण आएगा लोटे का अब लोटे का गुण क्या लोटा गोल है ना गोल है ना और आप थोड़ा गणित अगर समझते हैं और विज्ञान समझते हैं तो हर गोल चीज का सर्फेस टेंशन क कम रहता क्योंकि सर्फेस एरिया कम होता है हर गोल चीज का चूंकि सर्फेस एरिया कम है इसलिए सर्फेस टेंशन कम है इसको हिंदी में प्रश्ट तनाव कहते हैं हर गोल चीज का सर्फेस एरिया कम है तो सर्फेस टेंशन कम है और सर्फेस टेंशन कम है तो जो पानी उसमें ह पानी ही आपके लिए सबसे ज़्यादा उपयोगी है अगर सर्फिस टेंशन बढ़ा हुआ पानी आप पिंगे तो बहुत तकलीफ करने वाला है सर्फिस टेंशन बढ़ी हुई कोई बी चीज आप खाएंगे तो तकलीफ करने वाली है क्योंकि उसमें शरीर को तकलिफ देने वाला एक्स्ट्रा प्रेशर आता है तो गिलास का पानी और लोटे के पानी में जमीन आस्मान का अंतर इसी तरह से कुएं का पानी कुएं का गोल है ना सबसे अच्छा ये सारे सादुसंद कुएं का ही पानी पीते हैं आप जानते हैं ना मिले तो बिहार कर जाते हैं जहां कुएं मिलेगा वहाँ पीएंगे देखा है ना आपने सादुसंद वो कुएं का पानी उनके लिए सर्वश्रेश्ट है क्योंकि कुएं गोल है कुएं की सरकंफरेंस कम है और surface area कम है इसलिए surface tension कम है और surface tension कम होने से क्या होता है पानी का एक गुण बहुत लंबे समय तक जीवित भड़, पानी का सबसे बड़ा गुण है सफाई करना अब आपके लिए वो गुण कैसे काम में आरहा है वो जरा देखिए आपकी बड़ी आत है और छोटी आत है आप जानते हैं कि उसमें मेंब्रेन है कच्रा उसी में जाके फसता है तो इसको निकाल निकाल के बाहर लाना पड़ता है ये तबी संभव है जब सर्फिस टेंशन कम बाला पानी आप पी रहे है तो अगर सर्फिस टेंशन बढ़ा पानी है तो ये कच्रा बाहर नहीं निकालेगा कि मैं इसको एक दूसरे तरह से समझाता हूं कॉम्प्लिकेशन है लेकिन सरल समझा रहा हूं आप एक एक्सपरिमेंट करिए आज घर जाईए और दूद लेके चेहरे पर लगाई थोड़ी दे और पांच मिनिट बाद सर्फेस टेंशन सभी वस्तूओं में सबसे कम है तो जैसे दूद आपने अपलाई किया दूद में इस त्वचा के सर्फेस टेंशन को कम कर दिया क्योंकि जो वस्तू का जो गुण है दूसरे पर लगाओ तो वैसा ही आएगा तो यहां दूद ने सर्फेस टेंशन कम किया तो तवचा थोड़ी सी खुल गई और तवचा खुली तो अंदर का कच्रा बाहर निकल गया because कि यही क्रिया पानी करता है पेट में यहीं कि आप पेट में पानी डाला बड़ी आत और च्छोटी हाद का सर्फेश टेंशन इसने कम कर दिया तो बड़ी आत और छोटी आत थोड़ी खुल गई और खुली तो सारा कच्रा उसमें से बाहर आ गया और हाई सर्फेस टेंशन का पानी पिये ज्यादा सर्फेस टेंशन का तो आतें सिकुडेंगी क्योंकि तनाव बढ़ेगा तनाव बढ़ते समय चीज सिकुडती है तनाव कम होते समय चीज खुलती है तनाव बढ़ेगा तो सारा कच्रा आतों में अंदर बंद हो जाएगा अब यही आपको मूल व्याद, बवासीर, भगंदर सब करेगा इसलिए सर्फेस टेंशन, कम वाला ही पानी पीना लोटे का पानी सबसे अच्छा माना जाता है गोल कोई भी वस्तू आपके घर में है उसमें रखा हुआ पानी पीना सबसे अच्छा माना जाता है तो गोल कुए का पानी है तो बहुत अच्छा है गोल तालाब का पानी हो, तालाब भी गोल होते है ना तो गोल तालाब का पानी बहुत अच्छा, गोल कुए का पानी बहुत अच्छा, तालाब से छोटी एक पोकर होती है पोकर, अगर पोकर गोल है तो उसका पानी बहुत अच्छा, नदी के पानी की तुलना में हमेशा कुए का पानी अच्छा, क्योंकि नदी में गोल कुछ भ पानी लोटे का लोटे जैसी कोई भी गोल चीज है तो अच्छा अब आप इसको प्रकरती में भी महसूस करेंगे बारिश का पानी गोल होके नीचे आता है मनें बूंदें सब गोल हैं क्योंकि उनका सर्फिस टेंशन हमेशा कम है तो यह विशलेशन लंबा चला जाएगा ले में लोटे ही निकल गए अब गिलास घुज गए और लोटे निकले ना तो लाखों कारीगरों की जिंदगी खतम हो गई जो लोटे बनाते थे खतम हो गए के नहीं कसेरे खतम हो गए गाओं गाओं में कसेरा सब्द समझते वो ठोक पीट के लोटा बनाने वाले आदमी को कस लोटा लाएं गिलास थोड़े कम करें पानी लोटे का बहुत अच्छा आगे बढ़ें पानी कभी भी खड़े होके ना पिए यह मैंने पहले बता दिया है फिर रिपीट कर रहा हूं हमेशा बैठ के पिए फिर उसके आगे का एक सूत्र है कि ठंडा पानी कभी न पिए और इ गुंगुने पानी का सर्फिस टेंशन कम होता है और कम सर्फिस टेंशन का ही पानी आपको पीना है इसलिए ठंडा पानी ना पिए एक विशलेशन मैं पहले दे चुका हूं कि पानी जैसे ही आप ठंडा पिएंगे उसका गुण है कि वो हर चीज को ठंडा करें तो पेट को गरम करेगा तो अत्रिक तूर्जा लगेगी उसको और वो ब्लड में से ही आएगी तो सारा ब्लड पेट की तरफ दोड़ेगा और बार बार आप ठंडा पानी पी रहे हैं दिन में 8-10 बार तो हर बार ब्लड को पेट में भागना ही पड़ेगा तो ब्रेन को ब्लड कम होगा ह तो वो कमजोरी आने ही वाली है और हर टेटेक आ सकता है ब्रेन हेमरेज हो सकता है क्योंकि कोई भी औरगन को ब्लड कभी भी कम नहीं पड़ना चाहिए तभी आप दुरुस्त रहने वाले हैं इसलिए ठंडा पानी गलती से भी ना पियें तो हमेशा कैसा पानी पियें गु को पानी को गुनगुना करने की जरूरत उतनी नहीं है क्योंकि मिट्टी से जाधा शुद पानी को करने वाली दूसरी कोई वस्तु दुनिया में नहीं तो यह अब थोड़ा आगे चलें आगे चलें वो यह कि खाना जब भी खाएं आपके लिए नहीं हमें स्टेंडिंग पोजीशन मने खड़े होके कभी न खाएं हमेशा बैठके खाएं बैठने की इस्तिती ये सबसे अच्छी है कुरसी पे भी अगर मजबूरी में बैठ रहे हैं तो इसी इस्तिती में बैठके खाना नहीं तो जमीन पे तो बहुत ही अच्छा है फिर उसके बाद एक नियम जो आपको जरूर पालन करना चाहिए बहुत आवश्यक है आपके लिए कि दो विरोधी वस्तुएं साथ में कभी न खाएं आप जैन हैं तो आपको तो सब अच्छे से समस्ता भक्ष और अभक्ष का ग्यान सभी सादू महराज देते हैं सादवीजी देते दूसरे लोगों के लिए कह दूँ दूद और दही साथ में नहीं खा सकते विपरीत हैं हाला कि दूद से दही बनता है लेकिन दूद और दही की प्रकरती एकदम मने एकदम अलग है दूद कुछ और काम करता दही बिलकुल अलग काम तो दूद दही साथ में न खाएं दूद और दही की इसी तरह से शहद और घी आपके लिए बिलकुल वर्जित है आप बिलकुल साथ में ना खाएं शहद अलग खाएं घी अलग खाएं शहद ना खाएं तो भी चलेगा गुड़ खाएं अच्छा ये बड़ी विचित रिस्तिती है गुड़ और घी साथ में जरूर खाएं शहद ही चलता है शहदगी नहीं कभी इसी तरह का एक नियम है कि जैक फ्रूट माने फनस कटहल दूद के साथ सबसे खतरनाक है और मैंने का खटे फल जितने भी हैं संत्रा है मुसम्मी है वगरा वगरा ये दूद के साथ बिलकुल नहीं चल सकते एक ही फल है बागबटे जी कह रहे हैं जो खटा भी है और दूद के साथ जरूर खाएं वो आवला है आवला ये जरूर दूद के साथ खाएं इसके आगे का एक नियम है वो दूदल वाला एक नियम तो बताई दिया दूदल और दही ना खाएं और गंटे बाद दही खाएं चाच अगर खा रहें दुईदल के साथ तो एकाद घंटे के बाद पी लें और अगर पीनी ही है तुरन प्यास नहीं रुक रही है तो चाच को बगा रहें मने उसमें अजवाइन हो थोड़ा जीरा हो हींग हो उसका छोंक लगाएं तो उसकी तासीर बदलती है तो आप ले सकते और इसके आगे का एक नियम कि सुबह का खाना साड़े नौ दस वजे तक क्योंकि उस समय जठर अगनी सबसे ज़्यादा तीव रहें और शाम का खाना पांच-छे वजे तक यह मैंने आपके हिसाब से कैलकुलेशन किया बागबट जी ने का इस शाम को पांच-छे बजे तक भरपेट खाएं बीच में अगर आप कहते हैं जी भूख लगी तो तो कुछ फल खालें नहीं तो अच्छी चीज बागवट जी ने जो कही है सुबह का खाना जो नौदस बजे खाएं शाम का पांच-छे बजे उनको बीच में भूख लग रह जाएं चिक्की आप चाहें तो अच्छी भी खा सकते मने जादा भी खा सकते बस एक ही तकलीफ ध्यान में रखें कि जब चिक्की और गुड़ जादा हो जाएं तो थोड़ी सोंट चाट लें या थोड़ी सोंट खालें तो उसका जो तासीर है वो तुरंद बदल जाता है नहीं तो जादा चिक्की खाली तो नाक मेंसे खून आ सकता है तो नाक से खून ना आए थोड़ी सोंट या अदरक सोंट इस्तेमाल करते हैं तो सोंट नहीं तो अदरक उसके साथ ले फिर आगे बागबतर जी कहते हैं कि आपके भोजन का आपके जो वातावरण से बहुत रिष्टा है आप जिस वातावरण में रह रहे हैं उसका ध्यान हमेशा रख है अब मान लीजे आप मदरास में रह रहे हैं तो मदरास के आसपास का जो वातावरण है ये गरम है गरम वातावरण में गेहूं नहीं हो सकता गेहुं को होने के लिए ठंड चाहिए तो निश्चित रूप से चिन्नई के आसपास किसी खेत में गेहुं अच्छा होगा ने कोशिश करें तो तब अच्छा होगा जब ठंड बढ़ जाए क्योंकि गेहुं ठंड की फसल है गरमी का नहिए गरमी की फसल जो है वह चावल है बाजरा बहुत गर्मी की फसल है ये राजिस्थान में रहने वाले सब लोग जानते हैं कितनी गर्मी है राजिस्थान में और वहीं बाजरा सबसे अच्छा होता है कच्छ में सौराश्रु में कितनी गर्मी है बाजरा सबसे अच्छा वहीं होता है तो गर्मी की जो फसले है वो धान है बाजरा है और जो है जवारी है जवारी आप समझते हैं जवार जवार तो ये सब आपके लिए अच्छे हैं यहां चिन्नई में आप रहते हैं ना जवार की रोटी खाएं बाजरे की रोटी खाएं गेहूं की कम ना खाएं तो भी चलेगा जो यहां हो रहा है वो खाए अब आप बोलेंगे गर्मी में भी बाजरे की रोटी खाएं ना खाएं क्योंकि बाजरा वैसे तो गरम है लेकिन गर्मी में भी खाना है मानलो आपको स्वाद है छूट नहीं रहा है जगे छूट गई है स्वाद नहीं छूटता मन हमारा अभी भी राजिस्थान में हैं या कच्छ में हैं या सौराष्ट में कुछ मजबूरी है कि हम यहां रह रहे हैं अगर यह मजबूरी खतम हो जाए तो आप सब भागेंगे यहां से मजबूरी कैसी कच्छ में सौराष्ट में इतना पैसा आ जाए तो आप सब चले जाएंगे क्योंकि मन जो है न छूटता नहीं है इस्थान से लगा रहता है स्वाद मन के साथ जुड़ा हुआ तो स्वाद के लिए ही अगर बाजरा खाना चाते हैं तो बिना गुड़ के ना खाएं यहां पर चिन नहीं है गुड़ और घी के साथ बाजरे की रोटी आप खा सकते हैं गुड़ और घी के साथ जवारी की रोटी आप खा सकते हैं ज्यादा आप खाएं तो चावल आपके ल के लिए मैं मानता हूँ जो मैंने आपको पिछले 25 minute या 30.000 में जो रिपीट किये जिनको मैं बहुत आवश्यक मानता हूँ और इसमें से एक सुत्र छूट गया जो बहुत सुबह सुबह उठकर पहले पानी पियें के सुबह सुबह उठकर पहले पानी पिएं कारण में बता चुका हूं कि उठते ही आपके मुह में जो लार बन रही है वो बहुत-बहुत-बहुत कीमती है उसकी कीमत लगा नहीं सकते आप वो एकदम अमूली चीज है वो अंदर ही जाएं तो अच्छा है तो आप उठते ही पानी पीने का नियम बनाएं कितना पानी पी हैं मैंने बताया था अठारे से कम उम्र के जो बच्चे हैं उनको लगबग डेड़ से दो गिलास साथ से उपर के जो बुजर्ग हैं उनको भी पानी अकेला पानी है जो बिना प्यास के भी पीना जी यह मुख्य नियम मैं मानता हूँ आपको जरूर धारण करने चाहें और मेरी एक दूसरी गुजारिश है आप जितने भी लोग बैठे हैं इन सब नियमों को पालन करें आज से कुछ ने तो शाय शुरू भी किया है द रिपोटिंग करें क्यों मैं आप सबको बागवट्ड का चला बनाना चाहता हूँ। मैं ये चाहता हूं मैं विनम्रता पूरवक कह हुए मैं ये चाहता हूं कि जो ग्यान मैंने 6 साल में लिया ये साल भर में आपके पास पूरा पहुँझ जाएust क्यों आप तो इसको अपने जीवन में पालन करके स्वस्त रही सकते हैं अपने परिवार को भी रख सकते और पडोसियों को भी रख सकते और बागवट्ट ने कहा है कि जो अपने दुखों को दूर कर ले और दूसरों के दुखों को दूर करने का काम करे वो ही मोक्ष का भागी है माने भागीदार हो सकता है तो मैं चाहता हूं आप सब मेरे साथ मोक्ष में चलें वहां भी हम यही करेंगे तो आप अच्छे हो जाएंगे देश भी अच्छा हो जाएगा यह कहकर मैं अब प्रशनों की तरफ चल रहा हूं प्रशन मेरे पास भरपूर आ चुके हैं मैं कोशिश यह करूंगा कि जो प्रशन एक बार उत्तर आ गया उसको दुबारा नहीं दूँगा हो सकता किसी व्यक् प्रशन मानता हूं आखों के नीचे काले धब्बे आ गए हैं तो क्या करें मैं इसका उत्तर पहले दे चुका हूं फिर दो रहा हूं आपको सबसे अच्छा आसान उपाए मैं बता रहा हूं वो यह जिनको भी डार्क सरकल है सबेरे उठें सबसे पहला जो आपका थूक है म मालिश करें हलकी हलकी मालिश करें आपके सारे डार्क सरकल खतम हो जाएं और यह जो वह सुबह का मूं का लार है इससे आप अपने त्वचा रोग भी ठीक कर सकते हैं खाज है खुजली है दाद है सोराइसिस है इचियोसिस है एक्जीमा है हर जगे इसको एपलाई करें और हलकी हलकी मालिश करें कोई कहेगा कि बहुत जादा शरीर में है तो इतना तो थूप बनता ही नहीं है और पूरे शरीर पे लगाना पड़े तो तो ऐसी इस्थिती में आप मुझे व्यक्तिगत रूप से शाम को चार बजे मिलें मैं आपको एक ऐसी दवा बता दूँगा य नीद बरावर नहीं आती है तो इसका माने एक ही आप जान लीजे कि आपके शरीर में अगर वात बढ़ा हुआ है वायू बढ़ी हुई है तो अच्छी नीद कभी नहीं आएगी तो इसके लिए बहुत सरल उपाए मैंने बताया था रात को गाय का घी हलका गरम करके दोनों नाक में डाले और हलके से खीचें ज्यादा तेज ने बस इतना इतना करेंगे अंदर चला जाएगा बहुत खीचने की जरूरत नहीं क्योंकि आगे चला जाएगा जहां नहीं जाना चाहिए वहां भी चला जा सकता है तो हलका खीच कर छोड़ दें और सो जाएं बूल आएंगे नहीं अच्छे ही सपने आएंगे जब भी आएंगे रात में नीद कभी खुलेगी नहीं छे घंटे के पहले आप उठेंगे नहीं कम से कम रात की नीद खुलने का एक वो तकलीफ आ गया ना पेशाब आती है नीद खुल जाती है घी डालके सोएंगे तो रात को नीद कभी नहीं खुलेगे छे साड़े छे साथ घंटे के बाद ही खुल और बच्चों को तो जरूर करें इससे और एक फाइदा होगा इस मरण शक्ति बढ़ेगा ठीक है तो अब एक ही कागज पर ये तीन प्रशन थे तीन उत्तर दे दिए अब आगे जिस कागज में ये प्रशन आएंगे उत्तर नहीं दूँगा अभी है हाई ब्लड प्रेशर रक्त का उंचा दबाओ अस्थमा पेट की कबजी और इसमें भी फिर आ गया है तो चा कालापन वो में उत्तर दे चुका अब मैं आ जाता हूँ ब्लड प्रेशर हाई है वैसे तो ब्लड प्रेशर हाई और लो होना ये कालपनिक चीज है कभी बाद में चर्चा करूँगा लेकिन अगर आपके मन में बैठ गई है तो इतना ह अब रक्त में अमलता है तो अमलता को खतम करने के लिए चारी चीज़ खाएं चार चीज़ खाएं चार अब चार वाली चीज़ें क्या है सबसे अच्छी चार की चीज़ें मैं थी सबजी के रूप में भी और दाने के रूप मैं मैं थी दूसरी चार वाली चीज़ है आप में से जेन है तो वो नहीं खाएंगे लेकिन जो जेन नहीं है उनको बता देता हूं गाजर तीसरी चार वाली चीज है कोई भी ऐसा फल जिसमें रस नहीं है कोई भी ऐसा फल जिसमें रस नहीं है सेव ये चारिये है केला ये चारिये है अम्रूद ये चारिये है कोई भी ऐसे फल याद रहेगा आपको जिसमें रस नहीं है ये सब चारिये है सबजियों में पालक चारिये है बेंगन चारिये है आलू के बारे में कहते हैं ना अमलिये ना चारिये वो बीच का है तो जो सबजियां आपको चारी हैं और जो मसाले मने आउशदियां चारी इनका उपयोग करें तो अमलता अपने आप कम होगी तो ब्लड प्रेशर कम होगा तो ट्राइगलिसराइड कम होगा मोटापा भी कम होगा सब कुछ कम होगा आपका तो हमेशा याद रखें तो मेथी दाने का उप्योग मैंने बता दिया है पानी में डालके रात को छोड़ दें सुबह उठकर दाना चबाके खाएं पीछे से पानी पीएं गाजर का उप्योग बता दिया कद्दू कस में घिसें गाजर ले लें वो कद्दू कस की गाजर को ख चारिये चीज मेहती कि सब्ukिंजी रोज खाएं पालक की सब्चिंजी रोज खाएंहिए हरे पत्यन की कोई भी सब्ची क्षारिय होती है हैं ह्रे पत्यन की कोई भी सब्रania होगी और फल जिसमें रस नहीं वह सब छारिये होंगे बस याद इतना हिरकते तो आप अगर हर्टटेक आएगा नहीं ब्लॉकेज भी है तो निकल जा और एक छारी चीज में भूल गया बताना लॉकी दूधी सब्जियों में सबसे ज्यादा छारी कोई चीज है तो दूधी माने लॉकी ज्यादा खाएं दूधी ज्यादा खाएं और उसका रस भी पिएं कच्ची कोप की बीमारी है तो अस्थमा ज्यादा है तो इसके लिए जो मैं बहुत बार बोल चुका हूं फिर बोल रहा हूं दालचीनी यह चारी है दालचीनी का उप्योग करें शहद के साथ शहद चारी है तो दालचीनी शहद शहद नहीं ले सकते तो गुड़ यह जो नारियल हो अम्ली हैं लेकिन ये नारियल अद्वुत फल है जो चारिय है रस होते हुए भी तो ये चारिय है अब ये क्यों है ये बाद का विश है तो आप अगर अस्थमा से शिकार हैं दमा के शिकार हैं तो नियमित रूप से नारियल खाईए हरा नारियल खाईए कच्चा नारियल जि और नारियल चवाके खाया तीन महीने के बाद आपका आस्थमा जड़ से खतम होगा वो चालीस साल पुराना हो तो भी इसके बाद हां बाकी तो आखों की मूह में छाले बहुत रहते हैं ये मूँ में छाले बहुत रहते हैं इसका माने पेट आपका साफ नहीं है बड़ी आथ आपकी कच्रे से भरी होई है तो मुझ में छाले रहते हैं तो सुबह सुबह का जो मैंने नियम बता है ना पानी उठते ही पिए घूट घूट पिए तो छाले अपने आप खतम जैसे भी आथ साफ हो जाए बढ़ी है जो बड़ी आथ को सबसे जल्दी से साफ कर देटे यह उस दवा का नाम है बोरेक्स कि सुबहागा आप सब जानते हैं सुबहागा आथ को साफ करने वाली सबसे तीवर दवा है तीवर इसी का डाइलीूशन करके होमीयोपैथी में बनाया बोरेक्स तो ले लें किसी भी होमियोपेथी की दुकान से खरीद लें 30 पुटेंसी में या 200 पुटेंसी में इसके तीनी खुराक लेंगे तो जीवन भर के लिए छाले की बीमारी आपकी आएगी नहीं क्योंकि ये तुरंथ बड़ी आथ को साफ करता है पानी करेगा धिरे धिरे करेगा बोरेक्स तो एक ही दिन में काम करता है लेकिन बाग बट्वट जी कहते हैं ये एक ही दिन का चक्कर छोड़ना चाहिए तुरंथ हर चीज का रिजल्ट मिल जाए वो कहते हैं, जीवन में कोई भी चीज फास्ट है ही नहीं, हर चीज स्लो है, तो कोशिश करिए, पानी से ठीक करें, और अगर आप बहुत परेशान हैं, तब ही बोरेक्स का इस्तेमाल करें, और ये दवा हमेशा पानी में डाल के लें, एक बून डाल दें पानी में, और उस के तीन हिस्से करके उसको पी ले एक कप पानी हो आधा कप पानी हो चौथाई कप पानी हो अभी आगे का एक प्रश्ण अच्छा गाय की मूत्र के बारे में मैंने आप से कहा था तो उस पर प्रश्ण आये है चार-पांच गोमूत्र सही गाय का है या उसको कोई भीमारी है कि तरह की problem हो सकती है अगर गोमुत्र सही नहीं है तो उस हाल में क्या करना चाहिए मैं आपको विनम्रता पूर्वा के experiment जो हमने किया वो बता देता हूं गाय को हमने छे साल जहर खिलाया एक गाय पर यह मिला कर दिया बहुत मामूली मात्रा में क्योंकि हम जानते हैं ज्यादा देंगे तो गाय मर जाएगी हमें यह देखना था कि यह थोड़ा थोड़ा जहर देते हैं तो उस पर असर क्या आता है तो छे साज जिस गाय पर हमने यह प्रयोग किया वो गाय अभी भी जीवित है क्योंकि ऐसे कहते ना खाओ तो सब कुछ आने ही वाला मूत्र में और ब्लड में तो छे साल लगातार उसको संखिया खिलाने के बाद भी उसके मूत्र में एक दशमलव जीरो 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 में चले जाएं उतना भी संखिया कभी नहीं आया अद्भुत है यह अब मुझे पुरानी बात है इसमें जोड़नी है बहुत लोग ते के न गाय के गले में शंकर भगवान का निवास है कि वह शायोज शंकर जी नपी लिया शंकर जी तो मशूर है ना खराब से खराब जहर पीने के लिए तो शायद गले में शंकर जी हैं गाए के तो वहीं रुका और सच में हमने ये देखा इसमें मैं एक्जजरेशन नहीं कर रहा हूँ आप चाहें तो वो गाए कभी भी आके देख सकते हमने उसके गले के आसपास महसूस किया छे साल में एक ब्लू कलर का रिंग बन गया है ब्लू कलर का और वहाँ से ब्लड निकाला उसको टेस्ट किया तो उसमें पूरा संखिया है मने आरसनिक है गले के नीचे वो गया ही नहीं गले में ही रुक गया शंकर भगवान ने शाहिद रोक लिया तो आप बे खटके गाय का मूत्र पी लीजे आपके दिल में ऐसा लग रहा है वो कच्रा खा रही है आप चिंता मत करिए ये कच्रा जाएगा नहीं उसके मूत्र तक भगवान ने उसके शरीर में ऐसी व्यवत करके रखी हुई है लेकिन अच्छा ये होगा आपके दिल और मन की तसली के लिए कि गाय अच्छा चारा खाती हो साफ सुत्रे वातावरण में रहती हो और नियमित घूमने के लिए जाती हो उसका मूत्र जरूर पी हैं वो सबसे ज अतलम में समझाना चाहता हूं आप एक ऐसी जगे रहते हैं जहां गाय कच्रा ही खाती हैं और आपको ऐसी कोई गाय मिली नहीं रही है जो शुद्द चारा खाती हो और बराबर घूमने जाती हो और आप किसी बीमारी से तड़प रहें परिशान है और वो बीमारी में आप आपको गोमूत्र चाहिए ही तो बिना संकोच के ले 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 उसका हानी तो नहीं करेगा कुछ फाइदा ही कर जाए गोमूत्र के बारे में अब तक की जो रिसर्चिस हैं वो ये हैं कि इसके साइड इफेक्ट है नहीं शरीर की पता क्या करता है आपने मूत्र जादा भी पी आएगा जो काम का है उतना ही रह जाएगा अब गाय का ऐसा भगवान ने बनाया है इसलिए बागवट जी कहते हैं कि यह विशेश तरह का एक जानवर या प्राणी है जो भगवान ने बहुत सोच समझ के बनाए तो गाय के बारे में इतना अच्छा अर्थराइटिस के लि अच्छन तो कभी मत कराना क्योंकि आप जिस इस्तिती में हैं उससे भी ज्यादा खराब हो जाएगा इस हिंदुस्तान के भूदपूर प्रधानमंत्री श्री अटल विहारी वाजपेई ने दुनिया के सबसे बड़े डॉक्टर से ऑपरेशन कराया था नहीं कराया इस्प पहले तो थोड़ा चल लेते थे अब तो चलना ही बंद हो गया सिर्व वीलचेयर पर ही रहते हैं और वो खुद कहते हैं कि मैं पहले से ज़्यादा तकलीफ में हूँ तो आप मत करिए फिर आप बोलेंगे जी क्या करें डॉक्टर बोलता ओपरेशन मत करें आप क्या करें अर्थराइटिस के लिए जो सबसे अच्छे कॉंबिनेशन बागबटी जी के हैं उनका उप्योग करिए उसके लिए सबसे अच्छा वो बोलते हैं चूना खाईए जादा अमलता बढ़े तो अर्थराइटिस होता है तो चूना खाईए खाने का तरीका मैंने बता दिया दही में चाच में पानी में जूस में और एक दिन में अर्थराइटिस के पेशन्ट दो ग्राम खा सकते हैं स्वस्था आदमी तो एक ही ग्राम खाए चूना खाईए म हार-सिंगार होटा सफेद रंग का एक फूल आता है और केसरिया डंडी होती है सफेद फूल और केसरिया डंडी बहुत तेज खुश्बू है रात को ही खिलता है रातरानेंھ ही यह पेड़ के जो पत्ते हैं वो ब्रह्मांड में सबसे जादा चारीय माने जाते हैं जो भी औशदियां तो इसके पत्ते कहीं भी मिल जाएं चार पांच पत्ते पीसिए पीस कर पानी में डालिए खूब उबालिए पानी इतना उबालिए कि थोड़ा कम हो जाए आधा रह जाए फिर ठंडा कर लीजे फिर वोई पानी चाय की तरह से चुसकियां ले लेकर सबेरे खाली पेट पीजे मैंने ये देखा है गंबीर से लगा लें गंबले में हो जाता है आसानी और कुछ खाली स्पेस है तो जरूर क्यों ये हर घर में रहे पेड कारण क्या है कि आज अर्थराइटिस ही सबसे जादा तकलीफ दे रहा है लोग सुगंदी तो आएगी नीद अच्छी देगा जहां आपका बेडरूम है उसके प सकते हैं कभी भी नुच झाल आ ही है को ऑगर आइस क्रीम खाई रहे हैं आप कहते हैं जी मन नहीं मानता स्वाध है और मूं को लग गया है अब क्या तो इसका एक उपाय बता देता हूं आइस्क्रीम खाईए और पीछे से गरम पानी में घी मिला के पी लीजी तो जो कुछ भी तकलीफ वो करने वाली है उससे आप बच जाएंगे ना खाएं तो सबसे अच्छा दालचीनी सोट का काड़ा ये लोग जरूर पिये हैं जिनको अस्थमा हैं जिनको अर्थराइटिस है माने वायू के रोग हैं वो दालचीनी का काड़ा जरूर पिये गुड मिलाकर मुंफली और तिल जरूर खाएं भगवान की दी हुई तिल दुनिया की सबसे अद्बुत वस्तु है मैं तो आपको कहता हूं जिंदगी भर मोटापे से बचना है हर्ट अटैक से बचना है आपको अर्थराइटिस से बचना है तो रोज खाने के बाद तिल खाएं काला तिल मिले तो बहुत अच्छा नहीं तो सफेद ही खाएं और आप जहां रहते हैं यहां के लिए तो बहुत ही अच्छा मद्रास जैसे एरिया के लिए एसेडिटी कम करने के लिए क्या करें अ सबसे प्रभावहाई है जिनको भी सेवन बहुत अच्छा है चीनी से बहुत अच्छा लेकिन गुड़ से थोड़ा कम अच्छा मिश्री चीनी की तुलना में तो बहुत अच्छी है और गुड़ से कुछ कम अच्छी है तो चीनी चोड़ नखि एक क्या सवाल पूचा है कि आपकोन सी जगे पर पर नमबर वहां आप कोई भी चिठी भेजेंगे मैं जहां भी रहता हूं मेरे पास आ जाती है और यह करेंगे तो मैं हर जगे खोल खोल के मेरा मेल बॉक्स चेक करता रहता हूं तो वो पता जो वर्धा सेवा ग्राम का है भारत पीठम दस जोतवानी ले आउट सेवा ग्राम रोड सेवा ग्राम जिला वर्धा महराश यह मेरा पर्मनेंट केंद्र है वहां पत्र भेज सकते हैं फोन भी कर से वहां फोन कभी भी करें तो पता चल जाएगा मैं कहा हूं और मेरा मुबाइल नमबर आप सबको मैं चाहूं तो लिखा देता हूं 94229-03599 94229-03599 यह मेरा मुबाइल नमबर है और इमेल एड्रेस है आरे जे आई वी डी आई एक्साइटी एबी ए आरे जे आई वी डी आई एक्साइटी एबी ए ए एड़ रेट ओफ रीडिफ मेल डॉट कॉम और निरेंजन भाही प्रदीव भाही यह कभी भी आप इनको संपर क करेंगे तो यह कहीं भी खोच के बताएंगे कि मैं कहा हूं अभी मेरे पास एक प्रश्न है वो इस समय के विशह से तो नहीं जुड़ा लेकिन मैं जोड के जरूर उत्तर दे देता हूं आजकल हमारे घरों में पैपसी कोक से भी जादा नूडल्स खाया जा रहा है पैपसी में कच्रा तो वो यही है नूडल्स एक तो मैदे की है ओपर से सड़ा हुआ है छे-साथ दिन मैदे को सड़ा के रखा जाए तब नूडल्स तयार होता है और इस नूडल्स में टेस्ट लाने के लिए सुर के मासका रस मिलाया जाता है बिना उसके नूडल्स बन ही नहीं सक कि जो मैगी है ना मैगी या कोई भी नूडल सुवर के मास का रस सड़ा हुआ मैदा छेचे दिन पुराना उससे तैयार हुआ है अब आप तैय कर लो खाना है या नहीं खाना एक प्रशन है जिसका उत्तर दे नहीं सकता किसी ने का आज की सिक्षा बहुत बेकार है बैकल्पिक सिक्षा की बात बताई तो समय जादा है आप मुझे इमेल करिए मैं लंबा जवाब दूँगा गाय का गी कान नाक में डालने के लिए मैंने बोला था तो वो उत्तर दे गी को हलका गरम करना है जादा नहीं गाय का गी नाक में डालने के लिए हमेशा हलका गरम करना है जादा नहीं और एक ही बूंद एक नाक में दूसरी बूंद दूसरी नाक हाँ एक बहुत अच्छा सवाल है दैनिक जीवन में कौन सा नमक खाएं सबसे अच्छा सेंदा नम खाएं, यह समुद्र के पानी का नमक कम से कम खाएं। पत्थर वाला नमक एल—ाक्तोसरा नमक है जो काला नमक है यह आप ज्यादा उपयोग करें। मेरा तो चहना है कि कि आज से ही घर में नमक तो तुरंग बदल दें। बदलते ही आपको असर धिन खराब लगा तीन धिन चौथे दिन सेख़व लगेगा तो छोड़े नहीं उसको एक धिन खराब लगा छोड़ी हमाद दूसरे दिन भी लीजेए II ऐना तो एक चमस से जादा मत लीजे और गो मुत चुर है तो आधर कप लीजे किसी को प्रश्ण है कि दिन बर नीद आती रहती है क्या करें वैसे तो नीद आये तो अच्छा है लेकिन दिन बर नीद आये तो अच्छा नहीं है तो क्या करें इसका मतलब यह है कि आपके शरीर में एक शार बहुत कम है और यह वही शार है जो आपको सबसे जादा मिलता चूने से जिनको दिन ब भी सकते हैं क्योंकि आप चिन्नाई में रहते हैं अगर आप पटना में रहेंगे तो नहीं खा सकते नारियल करते हैं चिन्नाई में रहते हैं तो जरूर खासाई मालिश करना चाहें जरूर करें डाइबिटीज के लिए क्या करें डाइबिटीज का जो सबसे अच्छा उपाए मैंने बताया था मैथी दाना और त्रिफला चून त्रिफला चून माने हर दे बहेडा आवला एक दो तीन अनुपात वाला त्रिफला चून एक चम्मच मैथी दाना एक चम्मच दोनों मिलाकर गरम पानी में रात को रख दें सबेरे उठकर इस पानी को पी लें और उसमें जो कुछ है चबा के खा ले तीन चार महीने नियमित करेंगे ब्लड शुगर नॉर्मल आने की पूरी संभावना है और नहीं आये तीन-चार महीने में ब्लड शुगर नॉर्मल तो एक मुझे इमेल जरूर करें या फोन करें शुगर खाना नहीं खाना चीनी बिलकुल बंद कर दीजे क्योंकि यहीं अकेली चीज है जो ़ृप यह ने चोड़कर कुछ भिखाएं का यह पत्री अगर है शरीर में और थाइराइट का सबसे अच्छा उपाय है धनियापत्ता है ना धनियात पत्ता सकी चटनी है धनिया पत्ते की चटनी बनाएे पानी मिलाक JEFF पी जानी गुंगुना रहे कितनी चटनी एक चम्मच चटनी उसमें कुछ डालिये मत नमक मेर्ची कुछ मसाला ने खाली धनिये पत्ते की चटनी और जब तक धनिया मिल रहा है तो यह हरे कभी न खाएं ये याद रख कहीं भी शरीर में पत्री है तो चुना कभी न खाएं तो फिर क्या खाएं एक दवा है पत्थर तोड़ दवा क्या बोलते आप उसको पाखांड भेध शोबकान जी के यहां वो दवा है पाखांड भेध कहीं वहुँए मिल जायेगा तो आप इसका काड़ा के पीए। यह जो पाखन वेद है ना इसका काड़ा पानी में डालके उबाल और यह दवा आसानी से होमियो पैति में उपलब्द है और इसी दवा का होमियोपैतिक नाम है बर्बेरिस बर्बेरिस वल्गेरिस पाखानबेट का ब्रटनिकल नाम है बर्बेरिस वल्गेरिस यह किसी भी होमियोपैथी की दुकान में मिलेगा वो पूछेगा कैसे दू तो कहना मदर टिंचर में दो ये कोई भी घर में रखिये आप बिलकुल निसंकोच इस्तेमाल करते हैं साइड इफेक्ट कुछ नहीं है इस दवा का बर्बेरिस वल्गेरिस मदर टिंचर ऐसा बोलिए तो ये हलके गुलाबी रंग की होगी डार्क कलर की भी हो सकती है इसकी दस-दस बूदे चोथाई कब पानी में डाल कर दिन में तीन-चार बार पिलाएं एक महीने सवा महीने में सारी पत्री तूट कर निकल जाए और नहीं तो पाखन बेद जो दवा मिले आयुरवेद की उसका काढ़ा बनाके पंद्रे-बीस दिन ले ले काढ़ा जल्दी तोड़ता है पत्थर को बरवेर इसको समय ज़्यादा लगता है पानी में चूना मिला के पी सकते हैं जरूर पीजिए पत्री वाले नहीं दातों का दर्द दातों के दर्द की सबसे अच्छी दवा है लॉंग लॉंग इस्तेमाल करिए लॉंग का तेल इस्तेमाल करिए और दातों में दर्द हो ही नहीं तो थोड़ा थोड़ा चूना खाते रहे और दातों में दर्द हो ही नहीं तो दातुन करते रहें दंतमंजन करते रहें पेस्ट बंद कर देज़ें हाँ अभी एक जरूरी प्रश्ण आया शराव और गुठका छोड़ने के लिए क्या करें जरूर आप इसको ध्यान से नोट कर लीज़ें यह बहुत लोगों के काम शराव गुठका तंबाकू सिग्रेट और बीड़ी ये पांच बुराईया व्यसन के रूप में हमारे घरों में आई हैं और देश का सर्वनाश की आयि इनके बचने के लिए बहुत अच्छा है संकलबशक्ती से बचें तो अच्छा है बागवटी जी कहते हैं किसी भी व्यसन से बाहर आना हो तो संकल्प शक्ती के साथ आई तो अच्छा है नहीं है संकल्प शक्ती तो दवा का उपकरी तो क्या दवाएं हैं आपके पास सबसे अच्छी दवा है शुद्ध गाय का मूत्र अर्क नहीं शुद्ध गाय का मूत्र दूसरी दवा आपके घर में है अद्रक या सोंट जिनको शराब से छुडाना है बाहर निकालना है उनको एक और सोंट जादा खिलवाईए रस पिलवाईए अद्रक का सोंट का काड़ा बना के दीजिए गुड मिलाके दे सकते हैं सोंट का काड़ा बना के और गोमूत्र पीने को बोलिए नियमित रूप से अगर आदा कब भी गोमूत्र पिया तो सवामूने में शराब छूट जाते हैं शराब जो पीते हैं बीड़ी सिगरेट जो पीते हैं उनके शरीर में एक तो सल्फर बढ़ता है तो सल्फर कम करने के लिए बाहर से सल्फर चाहिए और बाहर का सबसे अच्छा सल्फर गोमूत्र में है सर्दी जुकाम सर्दी जुकाम ज़्यादा है बार बार है सबसे अच्छी दवा है आप अगर बच्चों के लिए ले रहे हैं तो कफ दूर करना है उनका कफ नाशक सबसे अच्छी दवा मैंने पहले दिन बताई थी शहद है दूसरी शहद नहीं लेते तो गुड़ है तो बच्चों को गुड़ दीजिये जादा एक उनको चूना भी दे सकते हैं चूना कफ का भी नाश करता है वातका तो करता है यह कफ का भी करता है तो चूना दे सकते हैं गाय का घी नाख में डाल सकते हैं हल्दी जबरजस्त कफ नाशक है तो दूद में हल्दी मिला कर दीजे और दूद हल्दी थोड़ा घी मिलाएं तो और भी अच्छा कॉंबिनेशन है तो जिनको सरदी जो काम बार बार होते हैं उसके लिए पित बढ़ा है तो क्या करें देशी गाय का घी खाईए देशी गाय का घी गरम गरम पानी में डाल कर पिएं तो सब पित्त को शांत करेगा और दूसरी चीज मैंने पहले बता दी है अजवाइन और काला नमक ये भी पित्त बढ़े तो शांत करेगा उसको एक मेरे पास difficult case है यह मुझे व्यक्तिकत रूप से मिले कोई एक महिला है उसकी लंबाई लगातार बढ़ रही है यह मुझे शाम को मिले चार बज़े बाल उडगए तो क्या करें बाल कम हो गए तो क्या करें बाल जढ़ रहे हैं तीनों में एक उपाय है दही को तावे के बरतन में रखें पांच-छे दिन खूब खटा हो जाए हरा हरा हो जाए तो इसको बालों में मालिश करें एक घंटे के बाद बालों को शीका काई से धोएं हफते में एक दिन जरूर करें त्रिफला शहद और गुड़ के साथ सबसे अच्छा है गुड़ के साथ सु वह ही खाएं और त्रिफला को रेचक के रूप में लेना है मनें पेट साफ करें तो रात को ही खाएं सोने के पर बहुत जादा च्छीके आती हैं नाक से पानी गिरता है थोड़े दिन चूना खिलाएं और गाय का घी नाक में डाले 15-20 दिन में च्छीकें भी बंदोंगी पानी गिरना भी बन केवडा डालकर जल पी सकते हैं क्या गर्मियों में केवड़ा एक होता है ना आयुर्वेदिक और चादी है केवड़ा डाला हुआ जल सिर्फ गर्मियों में मार्च अप्रेल मई जून बारिष जैसे ही शुरू हो केवड़ा वाला जल बंद कर दीज़ केवडा और एक होता खस ये दोनों मिलाया हुआ जल गर्मियों में अरजुन की चाल लेने का समय सबेरे का काढ़ा बनाकर दूद में नहीं तो पानी माँँ शक्कर नहीं मिलाएं उसमें गुड मिलाएं अरजुन की चाल टॉंसिलाइटिस की रेमेडी टॉंसिल्स की सबसे अच्छी रेमेडी हल्दी हल्दी का दूद बच्चों को रात को पिलाएं टॉंसिल नहीं होगा पिपरमेंट के बारे में किसी ने पूछा आप शाम को चार बज़े मिलें मैं थोड़ा विस्तार से बता दो यूरिक एसिड अगर शरीर में जमा है तो मैंने आपसे बार बार कहा है चारी ये चीज़ें जादा खाएं एसिड निकल जाएगा सबसे अच्छी चारी चीज गोमूत्र पी लें यूरिक एसिड एकदम साफ कर देता गोमूत्र लेकिन प्योर गोमूत्र उड़त की दाल दालों का राजा है बिल्कुल सही है लेकिन दही के साथ नहीं खाली उड़त की दाल खाईए दालों का राजा है बिल्कुल सही बात दही के साथ नहीं दही के साथ ये जहर है सुबह दूद पी सकते हैं मैंने मना किया है सुबह जूस पीना है दुपहर को छाच और रात को दूद लेकिन पी नहीं है अगर तो आवले के साथ पीएं ना पीएं तो अच्छा सुबह का दूद ही पीना है तो आवले के साथ मोटापा कम करने के लिए उपाए बता दीजे आप लिख लीज़े इसको नहीं तो याद कर लें। जिनको भी मुटापा कम करना उनको छारी चीजें जादा खानी है। तो मैंने आप से का गाजर खाईए। गाजर नहीं खा सकते हैं दूदी खाईए। अब खाएं कैसे। गाजर को कद्दू कस्में घिसिए और उसके लच्छे बनेंगे। फिर थोड़ी एक और चारी चीज़ आपको आजकल उपलब्द है। सेब। सेब पूरा चारी होता है। तो सेब को कद्दू कस्में घिसिए। दोनों बरावर मात्रा में मिलाके सुबह पेट बरके खा लीज़े। तीन महीने लगातार खाए। फिर अगले तीन महीने इसको बैलेंस करने के लिए आवला खा लीज़े। आवला, दो-तीन आवला रोच, मुरब्बे के रूप में या कहते। फिर तीन महीने आवला हुआ, फिर वापस इस गाजर और इस पर आ जाईए। तो साल बर अगर आप करेंगे, तो बहुत आराम से एक तहाई वजन तो आपका घटी जाएगा। हो सकता है किसी का आधा भी हो जाए। यूमन यूरिन के बारे में आपने पूछा, मैंने पहले ही बता, अगर आप शाकाहरी हैं तो अपने मूत्र का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन गो मूत्र उससे हमेशा बहतर है। बच्चे पेशाप करते हैं बिस्तर में। इसके लिए क्या करना? खजूर खिलाईए। खजूर छोटे छोटे टुकड़े काटकर बच्चों को खजूर दूद में डालकर छोटे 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 टुकड़े दूद में डालकर उबालिए, खूब उबल जाए, फिर वो दूद पिलाईए, खजूर खिलाई, तो रात क बिस्तर का पेशाव उनका बंद हो जाए वो एक प्रश्न है वो कबजियत से जुड़ा हुआ है वो यह कहते हैं कि जल्दी से संडास उतरती नहीं है क्या करें रात को त्रिफला चून खाके सो जाए नहीं तो दूद में घी मिलाकर पी लिजे यह सबसे अच्छा है दूद मे एक नियम हमेशा याद रखिए जो मैं बार बार क्या लगातार कोई भी दवा आयुर्वेद की तीन महिने से जादा मत खाईए और अगर जरूरत पढ़ रही है तो थोड़े दिन ब्रेक देजे पंद्रे दिन का दस दिन का बीस दिन का ब्रेक के बाद फिर अगले तीन महि पूरी है नहीं तो तकलीफ बहुत दूसरी भी हो सकते हैं पिट की हड़ी में दर्द है चूना चूना खाई है बच्चों को खासी की अलर्जी अगर है तो नियमित रूप से मैंने का ना ऐसी चीज़ें कफ नाशक है सूट है पान का पत्ता है शहद है गुड है यह सभी डे फूला दिया जा सकता है अगर चोटे बच्चे हैं तो त्रिफला ना देकर आवला दीजिए और ट्रिफला देने का समय अगर शुरू कर रहे हैं बच्चों को तो थोड़ा 3-4 साल हो मैं सकते हैं तो आवला दीजिए और वैसे तो मेरा कहना है 14 साल की बच्चों को आवला ही अच्छा है त्रिफला उनको ना ही दें त्रिफला एक उम्र के बाद ही सबसे अच्छा होता है बहुत अधिक उम्र में गुटनों का दर्द कमर का दर्द तरीका मैंने वही बताया चुना सबसे अच्छा अर्थुराइटिस के लिए गुटनों के दर्द एड़ी का दर्द और कोहनी का दर्द तो ऐसे ही मिट जाएगा जब पानी गूट-गूट पीने लगेगा जल्दी भूल जाएए इस मरण शक्ति कम हो गाय का घी नाक में डालना सोते समय नीद जल्दी नाय तो क्या करना गाय का घी नाक में डालके सोना हाँ एक बहुत इंट्रेस्टिंग प्रश्ण आया वह पहले दिन का जो मेरा व्याख्यान था कि फ्रिज का क्या करें तो मैंने तो बोला था कि ये बंद करते हैं अगर आपका दिल नहीं मानता बंद करने के लिए क्योंकि मैंने का ना हिंदुस्तानियों में एक बुरी आदत है कचरे को एकठा करने के घर में डिब्बे डिब्बी इतने एकठे रहते हैं तूपड़े रहते हैं फेकते नहीं हमें हमेशा यह सोचते कभी काम आएंगे कभी काम आएंगे तो यह चक्कर घुज गया अब पता नहीं यह अंग्रेजों के समय से आया या पुराना तो फ्रीज भी वैसी ही कोई चीज है तो एक बहन ने या किसी की ने सवाल यह लिखके भेजा है कि फ्रीज में से हमने सब्जी निकाल के 48 मिनिट रख दी तो अब उप्योग कर सकते हैं हां कर सकते उसको शायद यह बात अच्छे से समझ में आई वह 48 मिनिट का जो किस्सा मैंने बताया ना तो वह चाहती नहीं है कि फ्रीज घर लीजे सब्जी के रूप में नहीं तो एक चीज मत करिए कभी भी कोई भी चीज एक बार गरम करके आपने फ्रीज में तो दुबारा गरम मत करें वह दूद हो या सब्जी हो या दाल करिये अधारी मत क्या करना निकाल के रख दीजे 48-50 मिनिट रखी रहे वह अपने आप थोड़ी गरम हो जाएगी प्रकरती की गरमिज फिर वही खा लीजे गरम तो दुबारा बिलकुल मत करें फ्रिज के दूद को दुबारा गरम कभी मत करिए फ्रिज की दाल को दुबारा गरम कभी मत करिए फ्रिज की सबजियों को दुबारा गरम मत करें चटनी भी फ्रिज में से निकाल के रख के खाये दही बी फ्रिज में दही रख देते हैं 48 मिनिट रखा रहने दीजे फिर आप उसका उप्योग करिए तुरंत निकालके और छार्ज बनाके वह बिलकुल मत करें मेवा खाना चाहिए के नहीं सूका मेवा जरूर खाये ड्राइफ फ्रूट्स आप जरूर खाये लेकिन जो ड्राइफ फ्रूट्स आपके लिए अनकूल है आप जहां रहते हैं वहां के हिसाब से मैं कह रहा हूं सबसे अच्छा बदाम आपके अनकूल है आपके अनकूल काज किश्मिश किश्मिश और मुनक्य में थोड़ा अंतर है बड़ी किश्मिश को मुनक्य तो मुनक्य और किश्मिश यह आपके बहुत अनकूल है बादाम आपके बहुत अनकूल है मखाना मखाना फिफ्टी फिफ्टी है ज्यादा अनकूल तो बिहार उत्तर प्रदेश वालों क और थोड़ा चले तो जारखंड वालों को आपके लिए 50-50 ना बहुत प्रतिकूल है ना बहुत अनकूल है बीच का है और बाकी जो अखरोट वगेरा है यह आपके अनकूल नहीं अखरोट खाना चाहिए हमेशा ठंड में रहने वाले लोगों को आपके लिए अखरोट बिल् अनकूल है वो आप खा सकते हैं और ड्राइफ रूट शाहिद इसके आगे हैं हाँ केसर केसर अगर आप खाएं वैसे तो आशदी है ड्राइफ रूट नहीं लेकिन यह तीन महीने के आगे नहीं खा सकते नवंबर दिसंबर जन्वरी और दूद में मिला कि मिश्री पिस्ता 50-50 है अंजीर बहुत अनकूल है सिर्फ एकी किसम के लोगों के लिए इसको मैं आपको कहता हूं जरा ध्यान से सुन जिनको शरीर में शक्ती की कमी लगती है शक्ती कमी लगती है ताकत कम है शक्ती कम है उनके लिए अंजीर बहुत फाइदे की है लेकिन जिनको पहले से ही ताकत है वो ना खाएंगे चेंदारू क्या होता है एप्रिकॉट आपके लिए ठीक है आप खा सकते हैं एक सुझाव है प्रश्ण नहीं है और वह सुझाव मुझे सुविकार है वो यह कहते हैं कि आप चले गए उसके बाद क्या तो उसके बाद ये व्यवस्था या अभियान या ये बातें या ये ग्यान सतत निरंतर चलता रहे इसके लिए आपकी मेरी एक छोटी सी कोई एक एज्जेस्मेंट हो जाए तो बहुत अच्छा मैं ये चाहता हूँ कि जो कुछ मैंने सीखा वो आप सीख लो हाँ और बाबुजी बोलेंगे वैसे मेरा ऐसा कहना है जो मैंने सीखा वो आप सीख लो उतना ही सीख लो जितना मेरे पास है फिर आप उससे आगे भी सीख सकते हैं और ये दूसरों को सिखाते जाएं तो नियमित रूप से ऐसी व्यवस्था अगर आप सम मिलके करें मुझ सबसे अच्छा जो सम पानी माना जाता है इसमें आपको कुछ सोचना ही नहीं पड़ेगा साधा बरतन का मने यो पीतल के उसमें रखा हुआ या कांसे के उसमें रखा हुआ नहीं तो स्टील में रखा हुआ गर्मी के दिनों में घड़े का मिट्टे करें तावे का पानी प लकड़ी सबसे बड़ा बैड कंड़क्टर है तो अगर आपने तावा पिया मने तो अर्थ के साथ जो कॉंटेक्ट है नंगे पाओं तो वो कतम करेगा आपको इसलिए पाओं में चपल रहें लकड़ी के पट्टे पर खड़े रहें प्लास्टिक की चपल पहनके हो रबर की चपल पहनके हो तभी तावे के बरतन का पानी पीना चाहिए केन वाटर बहुत लोग आजकल केन वाटर पी रहें ऐसा प्रशना है तो यह क्या अच्छा है बिल्कुल अच्छा नहीं तो आप बोलें फिर क्या करें आपके घर जो पानी आ रहा है टेप वाटर इसको खूब करने के लिए ब्लीचिंग करते हैं उसकी उस ब्लीचिंग में क्लोरीन इस्तेमाल होता है फ्लोरीन इस्तेमाल होता है और वो फिर शरीर में जाए तो बहुत खराम है और केन वाटर का टेस्ट साधा पानी से बिल्कुल अलग होता है तो केन वाटर से हजार गुना अच्छा है टेप वाटर लेकिन उबाल कर रखा गया है हाँ एक सवाल आ गया है जो अब तक किसी ने नहीं पूछा शायद आपको पूछने के लिए मन में तो होगा लेकिन आपने क्यों नहीं पूछा महिलाओं से संबंदित यह सवाल है मैंसीज पीरियड का दो सवाल आए हैं एक तो यह है कि वाइड डिस्चार्ज बहुत तो क्या कर तो इसके लिए आप ऐसा करिए एक आयुरवेद की दवा इस्तेमाल करिए उसका नाम है शतावरी शतावरी कहीं भी मिलती है आयुरवेद की दुकान को शतावरी चून के रूप में ले लीजे इस दूद में मिला लीजे और रात को जरूर पीजे दूद हलका गरम रहे और शतावरी डालके दूद उबाल भी सकते हैं फटता नहीं शतावरी जिनको भी वाइड डिस्चार्ज की समस्या है शतावरी और दूसरी कि जब भी मेंसिस पीरियड आता है बहुत दर्द होती है इ बहुत बढ़ी हुई है पित्त भी थोड़ा बढ़ा हुआ रहता है इसका बहुत आसान उपाए मैं बता देता हूं बागवट जी का है मेरा ने वह यह कहते हैं कि मैंसिस पीरियड में सब कुछ ठीक रहे समय से आए समय से जाए जाए जादा रख्त ना निकले और कम भी ना हो इस सब चीज ठीक रखे के लिए गरम गरम पानी में जो इतना गरम हो जैसे चाय होती है घी मिला के पिये गरम गरम पानी में खूब गरम पानी में गाय का घी आपके घर है तो बहुत अच्छा नहीं तो कोई भैसका भी चलेगा एक चम्मच मिलाएं आदा गिलास खूब गरम पानी खौलता हुआ घी मिलादें थोड़ा पीने लाइक हो जाए उतनी देर रख्या फिर इसको चुस बार पी सकते हैं तो अगर आपने यह शुरू किया तो सब कुछ आपका नॉर्मल हो जाएगा सब कुछ मैनोरेजिया है तो ठीक होगा मैटरेजिया तो ठीक होगा सब सब ठीक हो जाएगा मैं ज्यादा नहीं कहना चाहता आप सब समझदार है हर चीज आपकी दुरुस्त औ पिए इसको ध्यान से सोने मेवा से weight बढ़ता है काजू को छोड़कर किसी भी मेवा से weight नहीं बढ़ता काजू ही है जो वजन बढ़ाता है कोई सूखा मेवा बजन नहीं बढ़ाता मुण से बद्बू आती है तो समझ दोगाओ नहीं है तो रात को त्रिफला खाके सो नहीं तो दूद और घी मिला के पीओ सुबह उठते ही पानी पी लो मुंकी बद्बू बंद हाथ पैर सुन्न हो जाते मतलब चूना खाते रहे हैं हाँ अब ये एक सवाल ऐसा है कि चूने से जीब फट जाती है तो आप चूना अगर सी जीब पटेंगे अब किसी ने एक सवाल पूछा हनी के केमिकल कंपोनेंट्स बताइए वो किताब में पूरा है आप पढ़ लीजें तो आप जरूर उनको गोमूत्र पिलाए अगर खाली गोमूत्र शुद्ध गोमूत्र अर्क नहीं खाली गोमूत्र आपने पिला दिया त यह तो पां मैं चूणा यह पां में जो खातें वो ही हैं और अर्म 5 मिनेट रुकिये मैं ने मेरा conclude किया है लेकिन यह आज के लिए है जिंदगी के लिए यह conclusion नहीं है यह तो रासता अभी खुला है जिंदगी के जो आज के हिसाब से पिछले 7 दिन का चला उसका conclusion शुभा क में यह आठ्वा दिन है इनका समारन का इन्होंने सवों का प्यास इतना बढ़ा दिया है यह प्यास अभी जल्दी बुझने वाली नहीं है इस प्यास को बुझाने के लिए राजी भाई को हम जब बुलाएंगे तो भी हाना पड़ेगा क्योंकि आपने सुत्र अभी बहुत थोड़ा बताया है और किसी का बिसलेशन आप ठीक से नहीं कर सके हैं एक एक बिसेपर अगर आप केवल एक ही बिसेपर एक ही सुत्र में एक दिन बोलें तो आप इनको अम्रित खोल करके पिला देंगे दूसरी बात और कुछ नहीं है इतना ही कहना है कि डौंग्डे के सामने एक चीज कहा था और नाना भात हर दिन भागबत करते थे कोई आवे नहीं आवे पत्नी सुनती थी गुजराती का था और धराब भाही हिंदी में पर पर देते थे उनके इतना प्रैक्टिस हो गया था श्यक्रमार पर चुके थे तो उन्होंने कहा था डौंग्डे भेज दीजिए नहीं नहीं उनको नहीं भेजूगा क्यों भाई तो मैं आपको सुनकर जाता हूं तो जैसे हमारे सर्ट के उपर में गर्दा या धूला पड़ जाता है तो जटक देता हूं सब निकल जाता है मेरा बच्चा अगर उसको ग्रहन कर लिया तो फिर वैराग ले करते हैं खाते हैं पीते हैं के बल सुख और सांती के लिए लेकिन आप भूल जाते हैं कि आपकी जो साधन है आप करने की तरीका है जो आपको मालूम नहीं है मेरे जैसे जो 80 साल के हो रहे हैं मुझे इतना ग्यानी नहीं था किस तरह पानी पीना किस तरह खाना क्या और है कि इतना बजे जाना है इनको और का दस बजे इनका अराधना भवन में कार्शकरम है इसके बाद इनका कार्शकरम भर दिन दोगे उतना तुम्हारा जो भड़ा हुआ कटोड़ा है जितना चलकेगा उतना ही पर कटोड़ा वरेगा इस तरह हमारे यह हैं जितना यह देते हैं उससे ज्यादा इनके पास आ रहा है और हम बहुत सुक्र गुजार हैं राजी भाई का जो इन्होंने पहली बार एक तो पह हाल खचा खच भड़ जाता था आज यहां कल वहां परसों वहां यह चलता रहा और बड़े सक्सेस सक्सेस्पूर रहा है इनका वह कार्ज करम और उसको की जातरा आज पहले बार इन्होंने छे महिना पहले बोला कि हमने इतना अध्यन किया है अगर आप चाहें तो उसका उ सजनराज और रमेश जी और जितने हमारी मेंबर्स हैं मिराब जी हो गए रहा है इन लोगोंने कहा कि कल क्या होगा अरे बाइए काम करो सब आदमी दश बीस बीस आदमी को पकड़ के लाओ यह इनका आज इनका व्याक्षान है करेस्ट मने एक दिन रात के पहले इन्होंने भी है क्या क्या सब आदमी बीस बीस को पकड़ लेगा सत्तर अदमी सो आदमी हो जाएंगे मुझे लेकिन विश्वास था हमें का कहता था राजी भाय आएंगे तो खुड आएंगे एक दफ़े सुनेंगे लोग तो खुड शा जाएंगे इसको बेना और आप देख रहे है किसी दिन यह हॉल का एक शिट खाली नहीं रहता है बलके कुर्ची नहीं तो बाहर से सुनते हैं यह राजी भाय का है और पहली वार इन्होंने ही इसको आप क्या क्या है और मुझे अब इनको कहना है और देखेंगे यह कि अब यह हर स्टेट में हर गौहर डिस्टिक में इ के अपने तल्ले हैं किसी से कोई दिमांड कहीं नहीं करते हैं आज साथ दिन से मेरे साथ हैं कभी हमादावाद से कभी राजकोर से कभी मदपर्देश से कभी दिल्ली से कभी यहां से कभी वहां से कि हमको इतना हैं पंदरा दिन यहां हैं पंदरा दिन वहां हैं दो महिना का क तो जहां हैं वहां से फिर जाएंगा जैसे कल दो भासन था इनका बंबई में एक तो था सब्जी बाले का जो रिलैंस चला रहा है इस सबका आपको ताज्यूब होगा कि वडाला में सब्जी मार्केट में दस हजार आद और कि को किसी पॉलिटिकल पार्टी को वह मंच पर न आने नहीं दूगा और वह कहता है राजी भाई को कि राजी भाई आप नहीं बदलेंगे आप हमारा परसीडेंट बन जाई है चेयरमें बन जाई है बड़ी इन्होंने कहा भाई मैं तो सब्जी बाला नहीं हूँ यह नहीं नहीं किसी और को अपने में से बना लो बढ़ा बन तो जाएंगे लेकिन कब उनकी जब ख्याती हो जाएगी कल किसी पार्टी में गुच जाएंगे इसके बाद इसी तरह राजी भाई को हम फिर बुलाएंगे और हम कोशिश करेंगे कि एक साथ दिन दे एक महिना ये रहें तो हमको बहुत कुछ दे सकते हैं हमारे सरीर को स्वस्थे स्वस्थे बना सकते हैं और इनके चिरायू हम सत्री करेंगे क्योंकि सतायू नहीं कहेंगे क्योंकि गांधी जी को बिनवा जी ने पत्र लिखा उनके जन दिन पर कि आप सतायू हो उन्होंने तुट रिपीट टेलिग्राम दिया हम तो सबाद शाल जिएंगे उन्हें 25 एक उन्होंने माफी मगा इसलिए मैं इसा कांस्ताय हो लेकिन जब तक जियेंगे स्वस्थे जिएंगे क्योंकि इन में सब कुछ है और कभी न तो सिर्में दर्द देखा मैंने जब कभी देखा इतना हेक्तिक होते वे भी इतना पंचित कभी उद्वेलित नहीं ह बैठा हूं क्वेश्चन के आंसर वो कर रहे हैं और हम करने आपको दस बजे जाना है आप सोट कीजिए और यह सोट नहीं कर सके क्यों इमानदारी के साथ आपके क्वेश्चन का इन्होंने जवाब दिया है इसलिए आप लोग आप लोग जुआ मनाईए राजी भाई के ल से हैं मैं इनको हमेशा आशिरवात देया हूं हमेशा देता रहूंगा और यह वही काम करें चौंकि लोग अपने लिए जीता है एक दफे जैप्रकास दिने हमका हमको यह सब काम नहीं होगा उन्होंने अब कुत्ते बनों गए रख्यों तो कुत्ता अपने लिए जीता है म आपका साध्य वह भी खराब हो जाएगा इसलिए साधन के लिए कितना बार कह चुका है और मैं तो इसका प्रतक्ष प्रमान मानता हूं मैं इनका गवा हूं इन्होंने कभी एक पैसा कहा ने सोफा कांजी हमको देजिए कभी नहीं और यह जो खादी उधी जितना आता है य यही इसी से जो आता है यासे जैपर कास को किसी ने सौफ लुपया दिया बंबई नगा सवाल लाख रुपया हर महिना देंगे कहा क्यों तो आपके वहाँ पर खाने पीने काने मेरा ओफिस तो कोई और चला रहा है इसलिए खाने खाने पीने का मैं पैसा जब आपके होंगा अपना पैसा तो कहां से आते हैं हम साव लिखते हैं से जो रॉयलिटी आता है उसे के भीच में खाते ही रहते हैं दुश्य पैसा नहीं खाएंगा यह है मारे राजीव भाई आदर्स अगर यतना कूट-कूट के इन भड़ा हुआ है देश भक्ती लोगों के लिए उनके में कस्ट इतना कूट-कूट के भड़ाया है किस तरह मनशुखी रहें किस तरह देश स्वस्थ हो किस तरह दे की राजनितिक बदले उसमें एक बाद यार रखेगा अभी यह बंबे अधिया अमेरिका जाने वाले हैं और यहीं से यह बंब फोड़ेंगे बंब यह कौन बंब है ऐसा बंब है जो कि सांती लाएगा लोगों को सिखाएगा कि हम कहां थे हमारे हमारे यह पॉलिटिशियों ने हमको कहां रखता है अगर वह चुप हो गए अगर इनको अच्छा ड़कुमेंट नहीं मिला तो देगा चुको कि प्रफुल भाई जितना हमको मदद दिया है दूसरे कहने पर कि आप जैसे एक बज़े से पांच बेतन को देखने का समय है और पांच बज़े के बल्द में सारे पांच बज जाता है कभी सो कभी सवासो कभी साथ कभी सत्त तो यह तो देखते हैं तो बहु कुछ आवेस में हमारे साथ जो हम लोगों को साथ दिया और जिस्तों नों किया इसलिए उनको निवेदन है एक वार उपर आए प्रफुल भाई एक एक दो मिनट के लिए आप उसरिवाद देने के लिए उपर आए और को इस दिए चुके हैं अब आप सेकरेटरी साहव हैं और हर एक शरीर का तले वर एक हैं लेकिन आप जो हैं तो आप हिर रहे हैं आप आईए इस तंस्ता की दीजिए उनको आशिरवाद अब यह सब्सवाबन की ओर जा रही है बैनो और भाईो महान रिशी बागभट द्वारा रचित अश्टांग हिर्दयम पर आधारित स्वदेशी चिकिस्टा के व्याख्यानों को आपने सुना राजी भाई ने सुदेशी चिकिस्टा के उपर व्याख्यानों में आपको बताया कि किस तरह से हम अपने स्वस्ट को अच्छा रख सकते हैं बिना दवा के बिना डॉक्टर के हम अपना इलाज कैसे कर सकते हैं यह आपने उनके व्याख्यानों में सुना आईए अब हम इन व्याक्षानों के आधार पर और बागवट रिशी के द्वारा रचित अस्टांग हिर्द्यम के आधार पर सुदेशी चिकिस्ता के शिवरों में भाग लें और सुदेशी चिकिस्ता के शिवरों में भाग लेकर अपने वात, अपने पित और अपने कफ के वारे में जाने और इन त्रिदोशों के आधार पर अपने शरीर को कैसे स्वस्त रख सकते हैं इसके वारे में जाने इन सोदेशी चिकित्सा शिवरों में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से अपने बात को अच्छा रखें, किस तरह से अपने पित्त को अच्छा रखें, किस तरह से अपने कफ को अच्छा रखें, इन तीनों का संतुलन कैसे अच्छा रखा जाए ताकि हमारा सरी स्वस्त रह हमारे प्रतिदिन के भोजन में हमारे परिवार के भोजन में हम किस तरह का खाना बनाएं हम किस तरह का भोजन तयार करें ताकि वो प्रकर्ति के आधार पर हो इन त्रिदोशों के आधार पर हो ताकि हमारे परिवार का स्वास्त अच्छा रहे भाईयों और भेनों आपने सोदेशी चिकिस्षा व्याख्यान सुना, सोदेशी चिकिस्षा के वारे में जाना अब हमारा करतब है कि हम अपने सभी जनजन को, हभी अपने भाईयों को, सभी भारतियों को सुदेशी चिकिसा के बारे में बताएं और देश की सेवा करें हम अपने यहाँ पर इस तरह के शेवरों का आयोजन कर सकते हैं हमको अगर कोई बिमारी है, कोई परेशानी है, कोई सामान ने बिमारियों के बारे में जानकारी चाहिए, तो क्रप्या करके हमारे इस नंबर पर संपर कर सकते हैं, 982520113.